अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए करकारी ये विडियो बánना प्यार भेजिए हैं और सकता अर क्वार की अगल्डल्स एिए जना पिलिद ए क मैं सब प्रव कर रार रां अ मैं आ झाल झाल कर दो कर दो कर दो तुम लोगों को मजदूरी के ज्यादा पैसे चाहिए ना तो मैं दिलवाता हूँ मेरा वादा है लेकिन तुम लोग काम शुरू करो इन्हीं देने दिलाने के वादों में बर्कों भीज गए नहीं आखरी बार इसके बात तुम्हें शिकायत करने का मौका नहीं मिलेगा यह पूरा उगा हुआ फान पानी में खड़ा है अगर आज इसे काटकर सूकी सोखी जमीन पे नहीं डाला गया तो सब पर वार दो जाने दो थाकुर हमेशा अमरी जिंदगी की प्रश्द बर्बाद करता चला आए अज तक विस्टे बर्बाद होने दो अकि उसे भी हसास हो कि तकलीव क्या चीज रोती है यह तो थाकुर के तल्वे चाटने वाला जाए अरे तो असका बर खरीद गुलांब है उ य कोच्टे के साथ यह तक के रात का सोना भी घूटे के साथ है यह बच्पन में बच्चे बदल तो नहीं गया थे क्या मतलब है हमारा बच्चा किसी और के घर कुट्पे कर बच्चा हमारे जबान के आदू रखो जो बन में अनाप शराप आता है बोलते रहते हो तो और क्या करूँ यह कोई अलाद रहा है क्या बात है खेतों में मजदूरों ने हरताल कर दी हरकर बेचे जब तक उनका मौज़ा नहीं बढ़ाए जाता काम नहीं करेंगे क्या मुसीबत यह मजदूरों की जात है नमख खराम जब यह को खास मुका आता है तो ऐसी एड़ी बाजी करते हैं लेकिन आप पिंदा मत कीजिए डैड मैं दूसरे गाउन जाकर दूसरे मजदूर लेकर आता हूँ और इमसालों के मूब जूता मारता हूँ कोबिंच तुम डैड को लेकर खेट पर जाओ मैं मुदूर लेकर आता हूँ चल एड़ यह सब क्या है इस तरह काम छोड़कर बैचना डामा खरामी है आस तुम सब लोगों ने मेरा पमान किया है उस कानून की तो हिंकी है जो पीडियों से इस गाव के मिरसूर बानते चलि कोशिष की तो पैर तोड़ कर आधमेद दुमाया आप विच में किसानों काहिसी मामला है और भाइओ यह ठाकूर यह जमिंदर वर्षसे तमाम किसानों का हक छिंताय है है और आच हम लोगों का मानने के लिए कुम लोगों को बुला है लिकिन याद रखना ले हैं लेधा है कि महनत अमरी माँ है मस्दूरी हमारा इमान आये इस विश्छत हम सब भाई आ हैं हम एक दुस्दे की मदद करनी चाहिए वंए गुजा ना चेए समझना यहां कसान और मजदूर भाईयों को आपस में आना चाहते हैं ऐसे कभी नहीं होगा है माफ कर दो हमीं आले मालुम नहीं था वरना हम यह कभी नहीं आते जाए तरव मुझे किसी को रहत नहीं है कोई जरूरत देने किसी की मैं खुद खुद वदल काट लूँगा हरामी साले छोड़े ठागुर तुम्हें सब कुछ करना मन्जूर है लेकिन इन गरीब मजदूरों को उनका हक देना मन्जूर है अगर इनके सर पे प्यार से हाथ नहीं फेर सकते तो मत फेरिये और तुम्हा आपने बात मिलवारे के लिए हमारे फाइदे का लाले तुम्हासी चाल चल रहा हो अरे भार में गए इनकी चाल और भार में गई फदल फरती है तो सड जाए लेकिन हम इंके आगे कभी सर ने चुखाएंगे इंकी मांगे कभी कभूल ने करेंगे चलो डाइड अतरव अतर ज़राइड गए मां लिए नक्षबी कर भाई बहाया लेड़ा तुझे ने पेना पाने गउड़ा आगे देखकर ऐसा लगता है जैसे मन कि सूखी खेती पर प्यार की बच हार पड़ दिश्कार प्रण पाने पिले एक बात पुछो, तुम दोनों सादू सन्यासी हो क्या, तुम लोगों को आने से पहले एक दूसरे का पता कैसे चल जाता है, थोड़ी देर पहले लक्षमी पानी ले ने ये कहकर भागी, कि भई आ रहा है, और तो आते ही पूछ रहा है लक्षमी कब आई, मा, इससे प्यार की वेरलेस कहते हैं, आँखों से देखे बगार, हाथों से छुए बगार, मन के रेडियो पर खबर आ जाती है, कि जिस बहन को दुनिया में सबसे ज्यादा चाते है, वा आगे, तुम दोना का प्यार से जीब भर गया हो, तो आप खाकर पेट भी फदलो, इससे देर हो रहे है तेरे जिजा जीज का इंतजार कर रहे होंगे, चलो बया, आज मैं तुम्हें अपरी हाथ हो से खाना कहलाती है, अरे ने ने, ऐसा मत करना, परना मूझ को अदर पढ़ गई, तो कल से खाना, कले से नीचे नहीं उतरेगा, अरे, कैसे नहीं उतरेगा, मुझे याद करते जा तेरा इctarादा क्या है? आरे मालिक के मामलों में दकल देने के तु जरूरत क्या है, तुछ क्या आपने आपको इस गाओ कः ठाकूर समझता है, जमिदार समझता है, अरे हुआ क्या है, क्या क्या है इस बिचारे ने, जो आते ही इस पर वरषना शूरू कर दिया? यह बेचारा एक दिन हमारे मुग का चारा चीन कर रहेगा पर आखिर क्या है किसका आना इस कौन का ले जाए इससे क्या मतलब अब यह मालिक लोगों के मूग लगने लगा उन्हें थंकिया देने लगा है वो तो मेरा मूग देखकर माफ कर दिया इसे उनों वरना कि असुली गुलामों की तरह गुलामी करके उनके पैर दबानी के क्या सब्सक्राइब जो सेवा चक्री उस बड़े आद्म की पत्नी को करनी चाहिए तुम्हारा बात क्यूं करता है यह कहका लोग मेरे मुँपे थुकते हैं जी करता है चुलू भर फानी में दूप मरूं हम लोग जो जब देना बंगरते नजर नहीं आपने थे अब बाप बटा जगरना बाद में पहले चल कर खाना खाना खालो अर भाड में गया तेरा खाना मुझे नहीं चाहिए हुआ है मैं जी तुम दोने अपना गुष़ा क्न भी की निकालते हो चलो अगा ख्लावल हराम है मुझ पर यह घाना कहले चली जाओ यहां से चुपचप पहले खालो पर जगी आधे लिए इस घर का ख्लाव मुझ पर मैं जब जब चली जाओ लिया अगर यह दोनों खाना नहीं खाएंगे, तो होग दोनों भी नहीं खाएंगे, बिल्कुल! अच्छा बाबा आता हूँ! अच्छा बाबा आता हूँ! नहीं, बचा! नहीं, बचा! बाई बाई गटा हुशा थाओई तो हाएंगे. बतुम्या। ये वोग बाईगा! नहीं बतुम्या। है होगएंगे, जहीं। मिठ्ची खाएगा परा नच्खत है बहुत सताता है हाथ नहीं आता है आजा आजा मेरे आजा आजा मेरे मिठ्चू मिठ्ची तुझे पिंजरे में बंद करे लू आजा आजा मेरे मिठ्चू मिठ्ची तुझे पिंजरे में बंद करे लू मिठ्चू मिठ्ची मिठ्ची बाते में चन्द करे लू अजया अजया मेरे मिठुमिया, तुछे बिंगरे में भंद कर लो मिठुमिया आते मिठी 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 मिठी, बासे में चन्द कर लो कि आपके अजां जामेरे मिठूमिया तुछे बिंजरे में बंद कर लूँ कि जब जब मेरे सांने होंए तक अगंग में दर्ट जगाएं जब जब मेरे साम में आए, अंग अंग में दर्द जगाए, दिन बर तेरी आद सताए, याद में तेरी नीन आए दिल में समाजो मेरे, खोल के दिल का दरबाजा आजा आजा मेरे मिठो मिया, तुझे पिंदरे में बंद कर लू आजा आजा मेरे मिठो मिया, तुझे पिंदरे में बंद कर लू हुआ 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 है है जुल्मी फुर से उर जाता है यहां वहां तो छुप जाता है इधर उधर तो मुड जाता है मैं हुआ से बंचर घर दे प्यार का बादर बन कर छा जा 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 मेरे मिठो मिया तुझे पिंजरे में बंद कर लू मिठो मिया से मिठी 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 बाते में चंद कर लू मिठो मिया तुझे पिंजरे में बंद कर लू अजा अजा मेरे मिठो मिया तुझे पिंजरे में बंद कर लू हट लगता है शर्म बेच कर खा गई अरे जालिम जब मन में प्यार की आग लगती है तो शर्म की चिता पहले ही जल जाती है और अब तो मेरा रोम रोम इस आग में जल रहा है रवी इस शरीर के पैमाने में जो जवाने की शराब उचल रही है आज उसे पी ही डालो खमोश तो बारा इसे गिरे हुए बेशर्मी के शब मुझे निकले तो तेरा चेहरा इसे बिगर दूगा के लोग तुझ से ड़ने लगेंगे अगर मन में पाप की आग है तो जा किसी पापी आदमी को ढूले चीक है मालिक मालिक बेची ने आपको आराम करने को कहा है और आप है किसी घंटे से ऐसे चले जा रहे हैं कि जैसे होड़े ने खास की बजा है खाने के बाद हाजम करने के लिए पैदल चलना चाहिए आप तो इतना चल रहे हैं कि खाना पेट से उतरकर पाओं में आजाएंगा और आपके पाओं भारी हो जाएंगा पाओं भारी लुबान जी हाँ कुर्बान गाल हादर है यह बात तो मुझे अभी बता रहा है जब मैं जिर्टो मील पैदल से चुका हूं अरे अब तो मेरे पैरों को भी चक्कर आ रही है एक रोटी हजम करने के लिए आपको दो मील का चकर लगाना पड़ता है यहां तो आपने दस पराथे पांच अंडे और दो सेर दूद इतन मेरा बेटा इतना ढूटा हुआ समाज मंदिन में कुष्टी लड़ा था पहलवा ने उठाक पटक दिया और इसके हड़ी चुका हाथ भी एक तो यह नालाक बगर हड़ियों के पैदा हुआ थे दवाया खिला खिला के इसके शेर में हड़ियां पैदा की उधरे समाज मंद कि और क्यालेंडर है मैं समाज मंदिर से तंग आ चुका हूँ अब इसको तुड़वा नहीं पड़ेगा थे चीजी क्या मुसीवत इस सनाज मंदर के सोब बूट से किसी दिन दरा इवा कट जाएगा सुपह में भजज़ शौन में कभड़ी राट में तबाली ऐसा लगता ह कि प्रोस्ट में किसी इंसान के नहीं शैतान का खरा के पुस्किया है करते हैं और आदमी रहते हैं जानवर नहीं खामोश और एक सवाल मैं आपसे कड़ता हूं शक्ति सिंग जी या इसे क्या कच्रे का डबा समझ रखा है जो रोजाना घर का कच्रा यहीं फेकते हो आज माप कर देता हूं मhthalल अगर अगर तुमारे घर का कच्रह यह आया ते तुमारा यह शांदर घर कर शॉष्छी करके शराफास से पेशाओं अयर्ना मैं आगा दक्रा घर है आगया तोग लुश्ते भी होगी कसल भी होंगे और नौटन की भी होगी अगर तुमसे देखा नहीं जाता तो आखे बंड कर लो और बोला नहीं जाता तो अपना मूँ बंड कर लो समझे आभे आपना मुंध आपकल के घंदे क्यों इसे मून लगके अपनी मतहत हुआ निकल रहा है जाल अगर आप उस गंदे जोबड़ को अठाने के लिए पंचायत को राजी नहीं कर सकते तो यह का मुझे करने दीजिए मैं खुद जोबड़ को आग लगा दूगा बुजर्गों ने कहा है कि पड़ोसी के घर को आग लगा वे तो खुद का घर भी जल जाएगा तुम्हें का असान काम क्यों नहीं करते हैं अपने भाई को कि नहीं छोड़ देते तो लोगों पर है अरे भाई बैने तो एकी बेट इसका भी नाम है क्या नहीं टेक्षायँ चच्ठी हा मामा आप। आज समाज मंदिर के खिलाफ बड़ा उगड़ रहा है तुम उनके मुपे जाड़ू नहीं फिरते रिकाल भाग नहीं करते लोगों को अरे भाई मैं कुछ नहीं कर सकता चंदीदस समाज मंदर के नाम पर जो गुंडो को अड़ा चल रहा है वो जमीन रवी की है तो तो ये कि वो जमीन रवी को अपने दादा से विरासत मिली है और वो ये जमीन बेचने को कभी तयार नहीं होगा जाकुर साब जब गोईन की बे तो तुमारे नोकरी भेजे ताके तुम उसकी पगार से आहिस्ता आहिस्ता आपने कर्ज की रखम वसूल कर सको और एक मरतबा वह यहां आया मतब शिकारी की जाल में बिगड़ा हुआ शेर पसा फिर तुम उसका गुरूर ने चोड़ लेना गमन निकाल देना दादो घार जो तेरे नाम पर है जहां तुने समाज मंदिर बनवाया है उठाकों साब चाहते हैं वह जमीन तुमने देदो कहते हैं उनसे लिया वह सब कर्जा उतर जाएगा अग लगे उनके चाहने को जमीन तो क्या एक मुट्टी भर मिट्टी भी नहीं मिलेगी वहां की अरे बेटे हमें क्या करना उस जमीन के टुकड़े को उनकी हवेली के बगल में घर थोड़ा बनाना है देदो उनको जमीन और खतम कर दो बात तुम नहीं जानती किसी भी तर जो मर्दीन से करवालो आहां मैं गोबर गनेशी सही यह तो आकल का ख़जाना है ना इससे पूछो बाप का कर्दा कैसे चुका है इसे भी चुका दूँगा इंसे काओ थोड़ी सी मौलत आ लेले अरे मौलत मिले से पैसा काहा से आएगा पूछो इससे कही चूरी करने होग से इसे अलग से मैनत मज़्दूरी करने की क्या जरूर है हम दोनों एक ही जगा काम करेंगे तो करदा जल्दे उतर जाएगा अब आई बात समझ में कुमा फिराकर यही दाओ खेलेंगे यह मालूम था मुझे अरे मां कुछ समझी इनकी तरह ठाकुर के पैरों की मालीश करने वाला गुलाम बनाने का प्लैन बना जा रहा है हम इस चनम में यह हो नहीं सकता यह गुलामी का सिल्सिला इस पीड़ी से ख मैं तो अदालत में साफ साफ कही दूंगा मेरे पास पैसे नहीं और मैं खुशी-खुशी जेल जाओंगा अगर यह जेल गये तो इनसे कह दे इनके साथ मैं भी जेल जाओंगा लेकिन उन सब सालों को कतल करके यह इससे तो अच्छा है इससे कहो बाप की चिता को आग लग यह क्यों जगड़ते हैं लीजी यह जेवर लीजी इन्हें बेचकर उनका कर्द अदा कर दीजी रक्षमी क्या बहुदा बात कर रही है तेरा भाई अभी जिन्दा है तुन्हें कैसे सोच गया कि तेरा भाई तेरे गहने बेचने के लिए राजी हो जाएगा हां के देदे तेरी खातिर मुझे ठाकुर के यहां काम करना मन्जूर है चिन ठाकुरों के यह बर्सों से खुलामी करते आये हैं कहते इनका बेटा भी कर से उनके खुलामी करने आ रहा है उनके चूते साफ करने की लौक्री के लिए घाजी हो गया है इस दो कुछ यह कुट्टे के कान में क्या जहां करें पईशा गिर गिर गया कि अदर कि नहीं मामा सब कान में दर्दों आजे है और माले कि दर्द भाई तो अपने से को खामखा तक राट टंटा ना करे लगन से काम करें जा तू बगीचे में जाके मेरा इंतजार कर मैं आके तुझे काम समझा देता हूँ अबे ओ रवी के बच्चे, क्यों बे शक्ति के बच्चे है, रवी, पुरा लगा ना, इसी तरह मुझे भी पुरा लगा, इसलिए इजद दो और इजद लो, मुझे रवी कहकर पुकारो, ओ, हो, हो, महराजा राज राज श्रीमान रवी साहिब, अब आप किरभा करके, अपन मैं यहां सिर्फ अपनी बहन की खातिर काम करने आया हूँ, इसे जारा समझा देना, बड़ी देल लगा दी पेड़ गिराने में, चीक है, इसके छोटे छोटे टुकुडे करके, शाम को हाँ बेली न पहुचा जो, गोबेन, तुम यही ठहरो, और इससे टटके काम करवाओ, जी मालिक, करो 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 कर आपकी ये उमर काम करने के नहीं है वेटा तो अज तक कभी ऐसा काम नहीं किया और आज एक ही दिन चार आदमियों का अकेले काम कर रहा है तु अच्छा है ना पीजये मेरा बाप अपनी इज़त नहीं रख सका कम से कम मैं अपने बाप की जब तो रख सकता हूं उन मगरूर लोगों को सबक सिखाने का अच्छा मौका मिला है मगर तुझे ये बुरा मौका दिलाने वाला ये तेरा बदकिस्मत बाप में बेचे हैं मैं देख तेरी हथेली में कितने च्छाले पड़ गए हैं तेरी मा देखेगी तो खून क्या असूर होएगी जल्म के कुलाडी ने कितने माओं के लालो के खून बहाए हैं आज तक उन माओं के दिलो पर क्या बिक्ति होगी कौन जाने है अब जाएए खाना खा लीजिए मुझे काम करने दीजिए जाए है कंचिन बिटी आ रही है हाँ तार आया है लिखाया स्टेशन पर गाड़ी भेज़र हाँ ठीक है तुम भी जबाबी तार देदो के स्टेशन पर गाड़ी पहुंच जाएगी वाह महिनों से कहरों कि एक ए आपने भेंद को लेने के लिए खुद स्टेशन जाता है हाँ भई कार भी ले लेंगे लेकिन पहले हमारी बिटीया रहनी के तुम आने दो एए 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 आहरे एए एए टांगे वाले ले वैरा है क्या फ़वाइए फ़र्माईये क्या इतनी देर से चिला रही हूं सुनाई नहीं देता क्या आप एए चिला रही थी आज के जमाने में ये बोलने पर तो जानवर तक नहीं आते हैं मैं फिर भी इंजानू शाराफ यू फूल गाड़ी लेकर तुम ही आयो ना तो फिर प्लाट्वाम पर सावान लेने क्यों नहीं आए नहीं काम पर लगे हो क्या चांते नहीं मैं कौन हूँ मेरे सवाल का जवाब दो मुह में जबान नहीं है क्या मेरे बदले तुम्हारे मुह में तबल लंबी जबान जो है यह काफी नहीं है लगता है बहुत चर्वी चड़ गई है तुमको रोस असली घीकी बिर्यानी बना कर तुम जो खिलाती हो मुझे शराफ अगब से बात करो अचाओ ये समान और टांगे में रखो तुम राद नीचे जला आगे सरक्यों पीछे वजन जाधा हो गया अरे पीछे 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 क्यों आगे वजन जाधा हो गया जाधी चलो अरे रामपुर की भैसन भाईया रामपुर की भैसन भाईया आउच यो इदिया ब्रूट तरा समान के चलो अरे रे मेरा समान की चर में गिर गया तेरा सूटकेस मेरे सब कपड़े नालाई बत्तमीश मेरे सब कपड़े तेरी मेजे से खराब हुए अब इने कौन साब करेगा तू या तेरा भाप अओग अओग कर अदा अरे वो गांगे बाले! अरे तरा भुक! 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 अग जो लग लग दी अगा दॉर जो अदूर मांगा पेले जी वारे अ पहले बता दो पिर रोले ना अरे क्यों धमकार रही उच्छी को पिछाने पहली सही वहा है वो वो गाड़ी वाले इडिया उसने घाड़ी ऐसे बहगाई कि मैं गाड़ी से नीचे कीचर में गिर गई और मेरे तारे कपने अगर इस नहीं ख्याल था अपनी बहल का तो खुद लिवाने चले जाते हैं मेरे इतना जगाने की कोशिश की किसी और को भेज़ दो खुद गंबा लोड़कर सो गए अब दिखाने के लिए अब हमें हाथ पेर मार रहा है और इनके मुझे को इसे पूल बरसते हैं इन्होंने ज़रूर कुछ किया होगा क्या किया चलते वक्त गाड़ी जटके घारी थी तो मैंने कहा यू इडियत आराम से गाड़ी चला उसके बार मेरा कीचर में गिरिया और मैंने सिर्फ ये कहा कि अभी कप्ड़े तेरा बाब दोएगा वाह इसे कहते हैं जवाब देखा मेरी बेटी की पहादुरे को कि यह हां दुनिया में कौल सा नालाक मर्द होगा जो ए देखा गोविद हमने तुमारे बेटे पर भरोस्ता करकर से सिस्लेशन बेज़ा और उसने ऐसा परता हो किया हमारी बीटिया के साथ तैडी आप उसे फॉरन यहां बुलाकर उसकी खबर लीजे और खुब कड़ी सजा देकर उसे नौकरी से निकाल दीजे अगर वो यहां का कराण अपर, उसे अपने काबल में कितनी नौकरी, अगर आप उसन नौकरी से ठीकल देगे थे, टो मेरे सारे किये करायए पर पान फिर जाए, तो क्या उससे ऐसे छोड़ देंगे? तो तुने और यह तो नहीं पेश आ सकता तो कम से कम लड़कियों के साथ तो इज़त का बरताओ कर इज़त का बरताओ तोनों तरफ से होना चाहिए यह सब कप्रे तेरी वाज़े से गंदे हुए ले अब वो इने तू क्या मेरी जोडू लग दिया है जो मैं तरे कप्रे धो हां अरे हां अरे रोमत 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 बेटी उसने नहीं धोया तो ना सही मैं मैं धो देता हूं तो अंदर जा बिड़े जा सब्सक्राइब इसलिए आज के रावन का सरवनाश करना है तो आज के राम को भी बहुत ताकतवर होना चाहिए नहीं तो तो होना ही चाहिए वर्ण आप से चंदा लेने आये हैं हां उनके काम में तो हम सबसे आगे होते हैं यह लोग गिल लेंगे शाम को आगे और ले जाना और देखो एक बात का ख्याल लगना तुम लोग रावन को आग लगाने का सभाग्यां पेरे ही बेटे को बिल्ला चाहिए समझें क्यों नी ठाकुर साथ चोटे ठाकुर साभी रावन के पुतले को आग लगाएंगे अगर वो यह साबित कर दें कि इस गाव में वही सबसे ज्यादा शक्ति शाली और सबसे ज्यादा बल्वान है तो वही रावन के पुतले को आग लगाएंगे गावालो फी शक्ति सिंग इस नारियल को, आपने नारियल को अपने फॉरा दी मुक्रे से तोड़कर इसके भेजे कापानी भलग से निकालने वाले हैं अपने तागत का, अपने बुलापे का, क्या है? जवानी. इदर जवानी? मुझाराः करेंगे, उसके बाद अपने हातों से रहा देंगे. रहाबन, वो रहाबन, वो रहाबन! हुए कोई माई कला लेन कि तागत को द्वखारदी वाला, कोई भी नहीं है. जो था जाओ. लगाया不द कोई मिदियाँ विज्गो अगाँ नारेल टूट गया ! यह दो बास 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 ! यह दो आरेल का पानी नहीं sitä! इंका पानी निखलग incapable व्हाँ.. . फैर अब मां इद नारेबख्या नुक्फेस नहीं wanna take your ँट कर दो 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 इक रावण को रामने मारा, इक रावण को मैं मारूंगा तेरी लंका आज उजाडूंगा, जै जै शिरी राम को कारूंगा तेरी लंका आज उजाडूंगा, जै जै शिरी राम को कारूंगा तेरी लंका आज उजाडूंगा, इक रावण को रामने मारा, इक रावण को मैं मारूंगा तेरी लंका आज उजाडूंगा, जै जै शिरी राम को कारूंगा तेरी लंका आज उजाडूंगा, जै जै शिरी राम को कारूंगा कारूंगा ये अनोगी रीत्र भैया, इस निले आकाश तले हर कोई एक बार जले, लेकिन रावण हर साल जले ये अनोगी रीत्र भैया, इस निले आकाश तले हर कोई एक बार जले, लेकिन रावण हर साल जले अब के बरस धर्ती के सर से, मैं ये बोज उटारूंगा तेरी लंका आज उजाडूंगा, जै जै शिरी राम को कारूंगा तेरी लंका आज उजाडूंगा, जै जै शिरी राम को कारूंगा जै उवाड़ा जै एक लोड़ा, जै खिरी दिएी राम को का आज़ता राम को । जब अन्याय हुआ चली है न्याय की तलवार यहाँ जब जब अत्याचार हुआ आया कोही अवदार यहाँ जब अन्याय हुआ चली है न्याय की तलवार यहाँ जब जब अत्याचार हुआ आया कोही अवदार यहाँ राम न जाने कब आये हां राम न जाने कब आये मैं कब तक बात निहारूंगा तेरी लंका आज को जाड़ोंगा जै जै शुरी राम को जारोंगा इक रावन को राम न मारा एक रावन को मैं मारोंगा तेरी लंका आज उजाडोंगा जै जै सरी राम को कारोंगा तेरी लंका आज उजाडोंगा जै जै हुजाड़ंगा को ज्याहति राम next l 이것도 हुझ खुझ जो हो टी जाते हा में चाम जांगे की हुझ जो सोबlot назी जाते हा स्बश्वा सपरी हार पूछ उससे कि वो रातों को कहा रहता है जब पती अपनी पत्नी को छोड़ कर रातों को बाहर रहता है तो अक्सर वो राते गुनाव की आगोश में गुजरती है नहीं भीया ऐसा मत कहीए वो इसा कभी नहीं करेंगे नहीं कह रहा है जिंदगी का तजरुबा बोल रहा है आपका तजरुबा गलत बोल रहा है देखना वो आती होंगे आप रात पर कहा थे और ये कौन है मैं जहनुम में था तुम से वहलब और ये मेरी जान है मेरी माशुका है आज से इसी घर में रहेगी हाँ क्या नहीं यहां नहीं हने रह सकती है मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ तुम का हर दिख झालके है मैं तुमकामे रखना है तो पहला मेरा क्रदी जे नहीं तुभाब नहीं को था ईक और यृसरो नहीं कहें कि ना सोचेगा सवाई तुम्हारे भाई कि वही है जो सारे गाव में हमारी बदनामी कर रहा है रफाइ पहला रहा है यही है वह जो अपने भाई की कान भरती होगी नहीं यह जूट है नहीं मेरे महिया से कुछ कहा नहीं इस बारे में कि इसे गुज़ देकर गिया मैं तुझे और तेरे खानदान को अच्छी तरह जानता हूँ किसी के पीट पीछे बुराई करने वाले को क्या सजा दी जाती है आउव मैं तुझे बद आता हूँ जाव! ऐने! अले! जोओ! जुखुँ!! कही ने? तुन्हे मनी बेन को सलाक से जला डॉला! आज इस सलाक से मैं तेरी आकेपॉड़ दूआ! निहीं निहीं! इस लग्षबै! इसके सरफे शराब और शबूट चला हुआ है! कि यहां मैंसे चोड़ देता हैं लेकिन यह आई आई आप शराबी का बच्चा कभी तो बार आएगा इसे मैं बोमार मारूंगा कि जिंदगी भर चलने फिरने के लायक नहीं लाइगा जो के चराबे बढ़कर फीड मंगेगा यह क्यों तुम कौन होते हैं इन पर हाथ उठाने वाले ये मेरे पती है ये मुझे मारे ये मेरी जान ले ले इनको मेरी जिंदगी आर्माग पर पुरा अधिकार है लक्षमी जाओ चले जाओ मेरे घर से और कभी दुबारा इस गर में कदम नहीं रखना जाने से पहले इस घर के सुक को डसने वाली इस नागल को घर से बाद निगां कर जाऊंगा तो अगर किसी को इस घर में लाना ये निकालने का हक है तो सिर्फ मुझे अगर तू अपने माबाब की असलिया उलाद है या तेरे अंदर रती बर शरीफ खांदान का खून है तो चुप चाप एक शब बोले बिना यहां से चली जाएगी अब निकल जाए यहां से जोड़ अमा तूलिया तू पाप के तलब में गंगा जल तलाश कर रही है जहर से अम्रित की आस लगाए बैठी है चल बहन इसके दिमाग पर शैतान ने गुना की मोहर लगा दिये है सच्चाई में इसे बुराई नजर आगी और बुराई में सच्चाई चल बहन खर्चाब तेरा भाय बेजना है चल एए एए चांदवारों के हस्पिटल में पैदा हुई थी क्या ए ए किये जा रही है इंसान की जमान में बोलने ही सकती रास्ता छोड़ो मुझे यहां से निकलना है चेहरे पर लॉरी की हेंड लाइट की तरह जोड़ों आखे लागी हुई है अगर उसे खोल कर देखोगी तो पता चलेगा के यह रास्ता नहीं खेत है जाना है तो अधर से जाओ पकवास नहीं चाहिए मुझे इधर से ही जाना है और मुझे यहां अपना काम करना है आज तक मुझसे जिद करके कोई जीता नहीं है मैं यहीं से ही जाओंगी अधर जाओंगी तो कोड़ी का किसान हमारे अनाज पर जीकर हमीसे जबान चलाता है यह मेरी जमीन है अगर मैं चाहूं में से रोंदूगी तो जोचर दो सब्सके दस बारा लोगों को बलवा कर कुछ रूंगी दी जीक तो चाहिए यह पाप है अरे इस घमंडी बाप के अलत को पाप कर समझाएगा इसे उकारवाला ही समझाएगा कोटो हो कोटो तो बिरिट में समझा दिया ना उपरवाले नहीं तो अगर इन्हें कुछलेगी तो धर्तिमा कैसे पलताश करेंगी या तुम दावागर बाग के गोश्ट साफ बिच्चु निकाला तो डंग मार बार के ये गुलाबी रंग निरा कर देगे कि भी देखें दॉन देखांच देखोक्शान द्छाप बिटियाए अन्दर आई है आए यह क्या इंदर पे बिराक्र से आ अन्दर आइन ना डेलिले राज ने पिर कभी होंगी ऐसा मातकी धर्ते काफेर नहीं अदर नहीं आये तो हमें बड़ा दू कोगा थोड़ी देर के आये ना सम्हाल की मा देखो तो कौन आया है जल्दी आयो ना आप हमारे आहो भागिया जो आपके शुप चरन हमारी कुटिया में पड़े आये बैठे ना ने इस वक्त मैं जल्दी में हूँ फिर कभी होगी ने ऐसे कैसे जाएंगे आप ऐसे नहीं जाएएगा प्यास लगी होगी उस तो फिकर जाएए ने ने मुझे कुछ भी नहीं जाएए मा तुम भी कमाल करती है महमान उसे इसी बाते पूछी जाती है जाकर लियाओ ना कुछ थोड़ी से चास तो पहले पड़ेगी लाओ तो सही पहले तुम जल्दे लियाओ ऐसे क्यों खड़ी है ताव में कुछ चुप तो नहीं गया बिल्कुल ठीक पहचाना आपने कांटा चुप गया है इतना दर धोरा है कि चला भी नहीं जा रहा लाएए मैं निकाल दूँ आप क्यों तकलीज करते हैं आप खामखार डर रही है मैं इतनी आराम से निकाल दूँ ही आपको पता में लिचे लेगा लीजे चास भी लीजे हम तो आपी का दिया हुआ खाते हैं आपी का दिया हुआ पिते हैं आपके लाए काभावत हम कर नहीं सकते मां लेकर तो लाना चाहिए था इसमें तो बाल है अच्छा यह तो बड़ा अच्छा शगुन है इसे रिष्टे मजबूत होते हैं मां शगुन वगन की बाद छोड़े पहले इचाज में को दूसरा ले आओ नहीं फेंगड़े की क्या जरू होता है खामो खाम वेश्ट हो जाएगा अच्छा थेरी लीजी लक्षमी जल्दी से हल्दी गंकु तो लेया है हां नहीं इसकी क्या जरू होता है यह सब मंगलकारी वस्तु है स्रीजाती को इसके लिए ना नहीं करने चाहिए चूले पर कुछ जल रहा है तुवारी है चूले पर तो मैंने कुछ भी नहीं रखा नहीं जरूर कुछ जल रहा है वाद जबर्दस बुआ रही है आप जाकर देखिए तो अच्छा थीक है तु पागल है क्या उसके सामने दूसरा ग्लास चाहस लाने को कह दिया घर में एक ही ग्लास तो चाहस पड़े थी चाहस खटी तो नहीं थी ना नहीं नहीं बहुत अच्छी थी मैंने सारी पीली देखिए माई यह लो लीजिए अच्छा ओके बाई बाई हाँ सर से पाउं तक चड़ भी चड़ गई है इस शाली को तो पागल पहलबान धोबी जैसा पती मिलना चाहिए धोबी घार ले जाकर पटक पटक का चड़ उतार दे क्या बकता है कितनी प्यारी बच्ची है बिलकुल फूल जैसी मैंने बुलाया तो अंदर चली आई बिना कुछ का है छास भी पीली और जानता है साथ में कुमकुम भी ले गए मा भी थी क्या खाग ठीक कहती है आरे यह क्या क्यों तु कहती है न मेरे लॉल के मुझे दूस चपकता है तो देख आज तरह लॉल के मुझे चछ चपक रही है चछ जी हाँ चाच तुम्हारी दीवी चछ उसने बड़े पेम से मेरे मुझे मार दिया मोड़ी प्यारी बच् इसका की आजया होगा जैए कि तुम्हारी की मिलावट यहांग ऑन खब्धाय है अधार तो थियूद्ध्टन के शक भी नहीं कोई मिलावट रॉप छुँदेश धर आराम करो और फिर देखो ठकन कैसे हो जाती है जैसे तुफानी हवा में से धुआ गाइब होता है चलो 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 अफ्रीज में वाइब क्या मंदर है यह शहर में रहने वाले कभी सोच भी नहीं सकते कि गाओं के खुपसूरते किसे कहते हैं उद्रती खुष में कैसा होता है यह एक भी लड़का नजर नही ही है तुम लोगों की बसंद भी कितनी घटिया है यह तो हमारा नौकर है तो क्या हुआ पराग कौन सा बाश्य का बेटा था मजनू कौन से गवर्न की अलाथी अरे यह नौकर ही नहीं बेवकूप अनपर जाहिल गवार भी है एई कम यह अरे देखो रो देखो देखो है क्या है तुमने सुना नहीं क्या वैरे हो हमारी या लिए कच्छे आम तोड़कर लए है मैं शुला है मैं कच्छे आम गाओ कचिक गली निई थे आप खुदको नहीं तोड़त लेजर इसी इगा तो क्या तुम्हारे सर पर चाड़के तोड़ेंगे तर आखो पर आये ना आये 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 यह यू इडियट यह क्या बर्तबीजी है उझे नीच उतारो विम्हार मैं कच्छे आम कच्छी कली के साथ साथ कच्छी लड़की भी नहीं तोगा यू पूर्ट इडियट आओ ओ ओल इडियट गल इडियो लूट आप हुआ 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 हुआ! हुआ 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 है? भूज फूल खूटेो हुआ है You are an idiot, bloody idiot, I will make you a fronky छोकरे, गाओ के छोकरे चिछी ये छोकरे, गाओ के छोकरे दुनिया आगे निकल गई है, कितने तीछे रहे गए हमने छूलिया मर्ये पेपल के नीछे रहे गए छोकरे, गाओ के छोकरे छिछी ये छोकरे, गाओ के छोकरे है है नारिया, शहर की नारिया बेच दिये सब शर्म के गहने इन बेशर्मों के क्या कहने ये कैसी आरत हर भैया ये कैसी आरत हर भैया मर्दों की पत्लून जो पहने जाने किस किस को मारेंगी ये पैशन की मारिया अरे नारिया, शहर की नारिया ओय होई ये नारिया, शहर की नारिया ये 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 खुआ है हम गहरे कागर के धारे, गोएके में धक्ये सारे दुनिया में जब अब बलबटी थी, देचे खड़े ये बेचारे बस सालों पे हाथ धरे किया को नीचे रह गए, हमने जूलिया अंबर ये पे बलके नीचे रह गए चोके रह गए, गोएके चोके रह चिंची है चोके रह गए, गोएके चोके रह कर दोसे, गोएके बलके रह गए गुर्णी का टुर्णी अप्टाए नियुक्त फिर प्रश किया यो शुम्स, ना समंहाने जुन्विक्तु कि वा टुम्स, नुक्त प्रणी सुन्खाहदू कपुडें के आई है क्या हो लिए रंग बिरंगे रंगों की ये रंग भरी पिचकारिया अरे नारिया शेहर की नारिया ओई हो ये नारिया शेहर की नारिया इनकी सूरत देखो तुम देखो एनकी तैयारिया आई कहा से इस गाओं में शेहर की ये बीमारिया जुन जूकरे, गाओं के जूकरे, खिखीले जूकरे, गाओं के जूकरे दुनिया आगे निकल गए ये कितने पीछे रहे गए हमने छूली आंबर ये पेपल के नीचे रहे गए नारिया हाँ शहर की नारिया हाँ शीजी ये छोकरे गाओ के छोकरे तुने मुझे कुटिया समझ रखाए एक थपड मारूंगी सारी आकर निकल जाएगी मारूंगी तो क्या कर लेगा तोड़ दूगा समझी अपने भहिया से कहकर तेरी जबान नाखिचवाली तो मेरा नाम नहीं अरे बहुत देगे तरह भहिया जैसे अब तू देखना में तेरी क्या हलत बनाती है क्या करेगी तू पुलीस में जाकर रिपोर्ट करवाऊंगी और जिस हाथ से तुने मेरा हाथ मरोड़ा है उसी हाथ में हदकड़ी डलवाकर गाओं की गर्यों में घसितवाऊंगी जाले भीक मंगे बदमाश हमारी भेंद को आरी चारी कहके पुकारता है जिन्दा गार दूआ मैं तुझे गजसे पुझे हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है है जाले नाकर शाट तेरे मुस्तंडे पंकी कुछ अजी है या नहीं हुआ है हुआ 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 थोड़ा जादा कुछ थोड़िये अजी अजी हमारे पास दौलत नहीं है अगर उन्हें भाइया को नवकरी पर नहीं रखना था तो साथ साथ इंकार कर देती तुम लोग अभी जगड़ा बंदे रो और जाओ अपना अपना काम करो चलो अमीर्स दादो अब तक तुम लोग बचते पिरते थे अब मिला है तुम्हें मुकापले का दुश्मन हुआ लड़के के तस्वीर तो देखो मा क्या स्टाइल है क्या रोब है और इसका टाइब बंदे का स्टाइल देखो कितना अप्टू डेट है जरा सोचो हमारी भेन कंचन इसके बाजू में खड़ी होगी तो कितनी फिट लगेगी जोड़ी फिट तो सब ठीक है लेकिन पहले ये पता करो इसका खांदान कौन सा है अब बाप कैसे हैं, हमारे संदी बनने के लाइक है भी है नहीं अरे चिराग लेकर ढूनोगी न माँ, तब भी ऐसा रिष्टा नहीं मिलेगा हमारी भेन किस्मत वाली है कि उसे ऐसा दुला मिल रहा है अरे अपनी बिटिया जैसी दुलन भी तो किसी किसमत वाले को ही मिलेगी मेरे खयाल से अगर ये रिष्टा हम छोड़ेंगे तो हिंदुसान में तो ऐसा लड़का नहीं मिलेगा कंचन के लिए तुम अपना ख्याल तो रहने उससे शादी करके जिनकी बितानी है इसलिए पहले इससे पूछ कर तो देखो हाँ बेटी तुम्हारी शादी भाई होगी जहां तुम चाहोगी अगर तुम्हें कोई इतरास है तो हमें साफ सा बता दो हाँ हम लोगों के दबाव में आकर तुम्हें हां कहने की जुरूरत नहीं है अगर मुझे ये रिष्टा पसंद नहीं होता तुम्हें भाईया को पहले ही बता देती अच्छा अगर बेटे तुम्हें शादी की तारिख पकी करनी ही पड़े तो दस बारा दिन के बाद करना है दादी मैं चलती हूँ यह मनोस कैसे आड़े आ गया निकलते है वक्त है वो जोपड़े को तुर्वा कर जला दो और उसी जगा इस गाड़ी को खड़ी करने के लिए एक शैड बना दो नहीं तो यह गाड़ी उस जोपड़े में घुसा कर उसे चकना चूर कर दो अगया जोपड़े कर दो कर दो अगया जोपड़े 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 तो अगरा कि टोबुद आपकर अब अगर यह वह तर्यारे ज्मचा कर आघव तका पलद दुद जाँना फेल द्रॉट की आरे जिए किसकी बात कर रह तो अपने आगोई जो गयावा तु जो जाने दो गया तो तो मेरे बेटी बनी के रहें हमाइज हम यहाओं के मूझे पनूब समय रहें सब्सक्राइब उसके हें कि अनि इत्र परहु है तो तो ऐसी सर्कों भी अगर गाली चलेगी तो गाली तो बैल गाली बंजागी दो दिन के अंदर, उनका हिंजर बिजला लग हो जाएगा जब तक तक तो गाउं कि सर्पा जो दिखावे के लिए तो सवा कि मर मत कर डालो तुम्हे जायों कि छोड़कुं की चित़्ा खाया जा रही क्योंकि मेरे बाब अगला चुनाव रहा है ओ फिर वही बात, वह कितनी बा Depard के खावोई चूड़कुर। क्bolt Mा यह यह चुनाव नहीं राणा चाहता नहीं राना चाहता नहीं रादा तुम सुन कर비र नहीं मेरे बदल में नकल रहे है मेरी बिटिया की शादी होने वाली है तुम समझने नहीं हो नहीं हुआ पैटो वाले हो और तुम स्लाव, जिस कुर्ची पर पिछलब स सा द्रस पर रहा बाट सकता है पूद ने करो चोटे चाहिए इस बार चुनाओ तुम लड़ो मत भज़ता हो क्यों कुछों की लड़ाई में बिल्ली को कहा खुजा रहे हो या मतलब है कि मैंने तो सारे इंतिजाम कर दिये उढ़े सीधे पॉसर शपवा दिये आप यह नाम के घरत नारे शपवा दिये अग मंगाली चातर मंगाली चटाईया मंगाली ने अर्फी के लिए नी मतलब बनवाले के लिए और आप चाते मापकी कुर्थी पर खड़ाओ जाओं आप वाली काम कीजिए आप गवानों को इकटा कर लिए उनके सामने बोल दीजिए कि आप चुनाओ रहे हैं एक मारूँगा तो उसे जाता मारूँगा और अगर ये खड़े नहीं हुए तो जांसा मड़ा लूँगा अगर आप लोग तो मुझे जानते ही है इसलिए में आपने बारे में कुछ नहीं काऊंगा हमेशे की तरह इस पर भी मैं पलचायत के चुनाओ के लिए खड़ा हो रहा बाकी सा बाते चोटे ठाक चंदीदास जी आप पुसंता है अब आपके मन में सवाल उड़ता होगा कि पिछले दस साल से ये प्रेजिडेंट की कुरसी पर बैटे है जो नहीं क्या कमाल कर दिया कौन सा थीर मार लिया बढ़ा और यह तो बहुत बढ़े हैं इसे विए आज तक इनों कुछ भी नहीं किया और भगवाने चाहा तो आइंदा भी कुछ नहीं करेंगे ईहा हम समझे थार plays करने हो शौक साहु है क्या है तो ढाप लोग तो एक चैजिदा के पुले पर लापिन सम और हो ईए और उस्ते सुझ अ बाद चलेघी हो गया फ capacet निक्ति है परदेशी घर कर देलायैं नियुक्त रहे हैं तिनको पता तुम क्या करना घृ आ इस गाव में इनका सामना करने का रिवाज ही नहीं है। इसका मतलब हर बार यही चुनाव लड़ेंगे और यही जीतेंगे। अरे यह आम चुनाव है, जो जीतेगा इस कुरसी पर वही बैटेगा। अरे तुमको सीडे से खड़े रहना तो आता नहीं, कुछी पर क्या खाक मैठोगे। अ बेटे, तुम क्या इनका सामना करके रहोगे। बिलकुल, यह आजाद देशे, यहाँ चुनाव में कोई भी किसी का भी मुकाबला कर सकता है। जिस तरह गले में रुमाल मानने से हर आजमी घुंडा नहीं हो जाता, उसी तरह 25 रुपे डिपाज़ेट देकर हर आजमी एलक्षिन में खड़ा नहीं हो सकता, अब आकर तुमको खड़ा होना है तो हो जाओ, मगर तुमको तुमारा वोट भी नहीं मिलेगा, जब तुम व चुप-चाप जागे चुनाव से अपना नाम वापस ले, अगर क्यों यह देख, इस लिए, इस प्रोनोट के लिए यह वो दस्तावेज है, जो हमने मालिक से करजा लेते समय, उनको अपना सब कुस लिखकर दे दिया था, अरे आज मुझे मालिक ने पुला कर कहा, गोविन यह लो अपना दस्तावेज, ले जाओ, फाट डालो इसे, आज से तुम्हारा करजा माफ, अरे आज के जमाने में इतना रहम और दर्या दिली कहा मिलेगी, हमना समझ में आ रहा है, कि बाप बेटे के खिलाप मालिक की वकाला क्यु कर रहा है, क्योंकर उनको दे मार्ण कर दिया, और उस कर्दे को दिश्माद का दीर मराकर, बाप के हाटो बेटे को घायल कर रहा है, चाकि मैं अपना नाम वापस ले पर मजबूर हो आए, अब तुझ जो भी खमाची, क्या बाप और मालिक दोनों से दुश्मनी मौल लेकर ये चुनाव लड़ना ज़रूरी है क्या, मेरी बात मालने बीटा, तुछुप चप अपना नाम वापस ले ले, इसी बाहने हमारा कर्जा भी चुप जाएगा, और हम चैन की जिन्दगी जी सकीगे, गुलामी करते करते इतने कुछ ले जा चुके हैं, इतने निवाले चीने जा चुके हैं, कि सर्फ आजादी की आवाज उठाने कर खायल मन में आता है, तो डर के मारे भूग की आख से घर चलता हुआ नजर आता है, अगर यही बुझतली दुनिया की हर कौम में होत अगर उन लोगों को भया का मुकाबला करना पनिशान के खिलाफ लगता है, तो उनसे कह दीजे, वो खुद अपना बलतपन दिखाए और चुना से हट जाए, अरे यह क्यों ने सूचते, अगर भया जीत जाए, यह सरपंच बन जाए, तो कोई तो होगा जब पहली बार गर अगर गरीब के आवाज सुनेगा, तो भी क्या करेगा, एक भीकारी दूसरे भीकारी को सिर्फ हमदर्दी दे सकता है, भीक नहीं दे सकता, देख भी मैं आकरी बार कह रहा हूं, जिद मत कर, मैं मानता हूं, तू समझदार है, और मैं, मैं गवार हूं, लेकिन मैं वफादा हूं, और तू जरूरत से ज्यादा मगरूर है, तो कोई ऐसा उपाई निकाल, कि मेरे वफादारी और तेरी खुदारी दोनों का खुन ना होने पाई, है कोई ऐसा उपाई, एक उपाई है, एक उपाई है, आपकी वफादारी और मेरी खुदारी का खुन ना हो, इसका एक आप अपने हाथों से मेरा खुन कर दीजिए ताकि दुनिया ये तो कह सकेगी कि बापने वफादारी के रंग को गहरा करने के लिए उसमें बेटे का खुन भी शामिल कर दिया जैसा कि आपको मालूम है ठाकुर साब चुनाओ के लिए खड़े हुए और ये उनके खिलाव खड़ा है तो ठाकुर साब की शर्थ है कि अगर रवी चुनाओ हार गया तो हमेशा के लिए गाउन छोड़ कर चला जाएगा बोलो रवी तुमको ये मंजूर है मंजूर है लेकि तुमको चलते बढ़ते आंके खोल के सबने देखनी के आदत पड़ ये शहद है चलिए सपना ही सही लेकिन मालो अगर ये हार गए तो क्या ये भी गाउं छोड़कर चले जाएंगे क्या तुम इने गाउं छोड़कर जाने के लिए क्या रहा हूं क्या ये बेघर है पानी में डूकी लगाई है कि तीदे बोलना क्या चाहिए तुमको चुनवती और शर्थ दोनों तरफ से बराबर होनी चाहिए बताओ अगर ये हार जाएंगे तो क्या करेंगे उस तरह पिरा के सर मुड़वा लेंगे बस मुझसे मेरा पुरा गाउं छुड़वा रहे हो पर इनके सर्फ बाल जाएंगे जो पहले से ही सपेद हो चुके अरे तुम्हारा गाओ छुड़ रहा तो कि इंसे दुनिया छुड़वा ले चलो हजार दो हजार देलवा देना उंचे थू आये तुम्हारे हजार दो हजार पर मैं भीग नहीं मांग रहा हूं शर्त लगा पाईसा नहीं देंगे तो काई आपने बेड़ी देंगे तुमको तरवट तरविच्चा यह हुई ला इन सापकी बाद छोड़े ना थाकुर साब को यह बाग मनजूर है तो मुझे भी मनजूर है अच्छी बात मुझे तुम्हारे इसास मनजूर है है क्या बगवास कर रह नहीं निकलने पाएगा इससे सिर्फ एकी बात कहो यह लिख कर दे कि अगर चुनाव में हार गया तो जिगावन छोड़ कर चला जाएगा शौक से लिखवाई यह लोबान महरबान स्टैंब पर लाओ लो मुख्या जी लिखो मैं तो क्या मैं लिखो वर मुख्या गिरी खत्रे में आजाएगी लिखता हूँ अगरी बार ठीक से फिर सोच लो उसके बाद पढ़ो उसके बाद दस्ताखत करो यह अपना जानता हूँ कि आपकी किसमत पलटकर अपने कलंद से अपनी किसमत लिख सकता हूँ किसमत तो तुमारी पुराने मटके की तरह फूड़ चुकिये बैटे इसलिए तुमको हरी आरी सूज रहे है दो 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 फट को भाइयों एक मिनित बात खत्म का हुई है अभी तबाकी क्या मतलब अधी कैसे बागी है जागेस पर लिखवा कर मेरे दस खतों ले लिए तो तो इनके दस खत कौन लेगा मैं है तो तुम्हारा मतलब है कि यह भी स्टैम्पेपर पर लिखे दें कि अगर यह एलेक्शन में हार गए तो यही कहता है और आपने अभी-अभी कहा कि हर बात कागस पर लिखी होनी चाहिए जबान पर विश्वास नहीं जो बात मुह से कही वह बात लिखकर देने में जिलत केसी करते हैं आपको भी कभी कभी लगता बेवकूव की मिर्गिरी आ जाती है चलते जलते पल्डी मार देते हैं तो और क्या करूं अगे बढ़ चुकी आप पीछे हट रहें नाम वापिस ले रहें तो वह तो बढ़े बिटाए जीच जाएगा आइसते आइसते आइसता बात की पाना गावाले हमारे खिलाब नारा लगाना चुरू करते हैं अब यह मामला गराव हो चुका है तो आप उसमें बरफ का शड़ना पाई डर रहें जरा सोचिए आपका खुलाम आपकी पेरों की चंपी करने वाला उसका बेटा आपको चलेंज कर रहा है और आप उसका मुक कर दूंगा कैसे लिख कर देना कि आप तो ऐसी बात करते हैं जैसे वो नोगर की अवलाद आप से जीत गया आप फार गये और आप उसको बेड़ी देनी पड़ रही है कभी न होने वाली बात को होने वाली बात समझ कर आप खौँखा डरते रहें आप एलेक्शन लड़ें अधिकार नहीं है अब तो तसलिय हो गई ना लेक्षमा को आखस पहर अले गुलोबान ताखस निल्चार अगर मैं लेक्ष्टन में हार गया तो यह तो कानून की जबान है लिखने दो को दूदी हार जाता है करेगा तो मैं अपने बेटी कंचन का हाथ रभी के हाथ में देकर उसको अपना दामाद बना लूँगा अब भी होगा यह तुम रखो और यह आप रखिये खाने रहे कुछ परिशान है पदमा मैं यह चुनाओ चीज जाओंगा न लोग मिछले दस बरसों में तो यह डर कभी पैदा हुए नहीं आज क्यों हो रहा है अरे बई पहले कुछ और बात थी मैं अकेला खड़ा होता था चुनाओ जी जाता था मेरा कोई विरोदी नहीं था आज मामला बदल गया है यह यह कंचन का वापस लोट रही है ख़त में तो लिखा है कि शेहर गूंकर एक दो दिन में वापस आजाएगी पर यह अचाना कंचन का कैसे ख्याला आगे नहीं कुछ नहीं ऐसे ही इसकंबक्ष चंडीदास ने मुझे बैठे बिठाए एक पर खेड़े में पसा दिया है तो यह कौंसी नहीं बात है उतो कल्यू का ना रगद है मुझे भी एक ऐसी चक्कड़ पसा दिया है अगर में यह चुनाव हार गया तो कंचन की शादी रवी के साथ कर दूगा यह कारस पंचो के सामने मुझ से लिखवा कर वही कारस रवी के हाथ में रित्वा दिया है आपने यह लिखकर दे दिया अब यह एक अदमें यह लड़ु लेते जाए है अब अब भब नहीं जिन्दावाट नहीं निकलता है अज़या की वाप्यर गड़ी के ज़्च नेकलता है। तुम लोगों को तुम्हारा हग्तिलवा के रहूगा। तुम्हारी घंबी इसमय स्याव को तिलीने कर जाऊंगा। यह घड़े खड़े पार्लेमेंट में जाएंगे इसी दीफ में, और और अफ्रीका में हो रहे हैं जुनमों को हम कभी बढ़ाश नहीं कर सकते जाते अचार सर्फ उन पर ही नहीं बलके तरह इंसानी ब्रादरी पर हो रहा है अपने भर शुनिके बारुत से जुनमों को रख रख दूगा और अफ्रीका को आजादी दिला कर रहूंगा तुर तो क्यों तालिब जा रहा है तिरा बाब अफरीका का था ता नहीं तेरी मां अफ्रीका की थी तिरो माड़ माड़िए की देर है आजम गड़ के बाजू में है अच्छा बता दिया मुझे नहीं मलूब थे इसके लिए पढ़ा लिखा होना बहुत दरूरी है मैं खाली लिखा हो पढ़ा नहीं हूँ अगर कोई पूचे था कहना मैंने तुछ को बता था और मुझे इस बाद का पुरा वश्वास है क्या आप लोगा अपने कीम्ती बहुत मुझे ही देगे और श्री ठाकने के लिए आपने कपड़ों के बारे में कुछ नहीं कहा कहना क्या है हम जो कहते हैं वो करते हैं जो करते नहीं है यह दखो यह लो चौड़ दो यह लो लगता है आपके भाशन का लोगों कापी अच्छा थार बड़ा है मतलब कपड़े यह ख़ाब हो गया अरे कल वोट लेना तो अच पड़े बढ़ेंगे कर दो कि जनता का नंगा लीडर को तुम सचाई का स्थम हो पुर्वानी का कुटब मीनार हो तुम्हारी आज तुम्हारी आईसी हालज में तत्मीर छब सकती तो कल दुनिया को पता चलता के जनता को कल नंगा करने वाल लीडर आज खुद लंगा ख़ड़ा हुआ, मैं तो कहता हों कह आप ऐसे रहा कीजे आप ऐसे अच्छे लगते हैं, कपड़ों में ज्यादा नंगे देखते हैं, नंगे में ज्यादा शेरीव लगते हैं, ठोप ठोप धागूर साओ धागूर। देवी मा, तु सारे संसार की मा है, आज तेरे गरीब बेटे की इज़त का सवाल है, वो हार गया, तो तेरे सामने सर जुकाने वाले सारे गरीब बेटों के हार होगी मा, जरीवों के दुख के लिए तडपने वाले तेरे बेटे को इज़त से जिता दे मा, टमार्ट एकच सी भूरी इसे स्विकार कर लो िदो इसी मेरे मंवननत की निशानी है हbelt जागी लिए मुजा पडि Allah King प्षकर मत को आप हारेंगे जीतेंगे निकल गया जारा लुट्र साथ यह रभी का बचा तो हाथ मंगल सूत्र लेके घूम रहा है किसे वोटों के गिंथी में हम आगे हैं मतलब आपसे लीट कर रहें ने मुझे कर दो भात्र मेद करूप अभ हम भर थे वोटों के भाक में इस तुजय और अपर हएँ आपकूर सादने के सलें अभिए हए जाद है जाद है कैसे टेड़े में चल रहे नहीं अब ग्राम पंचायद के चुनाव का प्रणाम कोशिद किया जा रहा है रभी कुमार अपने विरोजी ठाकुर अटल सिंग को एक हजार मतों से पचाड कर ये चुनाव जीत कर पेटी तू क्यों आ गई जी मैं तू का भाई बस में अभी अभी आई हूँ पूचिरा भाई का है हम लोग कार से पहले आ गये थे तूले के माबाब ट्रेंस आ रहे हैं भाया कार लेकर स्टेशन गये हैं अच्छा तू चल चल जी में मैं अरे हम तो अभी अभी आया और आप जाने को कह रहें आखिर पात क्या है डादी मैं मैं गान पात में पुताओंगा चल तू अपना समा उठा अरे भाई जी मुठांकं सामाहन में रखो ओ क्या मुसीबत तरु क्या मक्स चल दी तास उसका सक्य है नासू आरे भाई समा उठाकं चल दी दी में रखो रवी भया रवी भया रवी भया तु परिशत रवी बरा चल देसे हाड़ी भोड़ो यह यह क्या आमा है जाली यह ज़िया गावन के लुच्छाक रेक्षा है ना जारू कि कहाणा करें जिलावावावाव जिलावावावावावा- जिलावावावावी जिलावावा! ठाकुर साफ, अपने एकराद रामा को ठोकर मार कर अर रोवी के जीद की खबर थूदकर अपनी बेटगुली कर थान से भाजाने के विगगा नहीं है शरॉम आनी चाहिए आपको पार भाग रहा था मैं वह बात होड़े दाथा लेकर आवाग का सवागत करने जा रहे थे यह शीगने चलाना बंद करो और शीने मूँ बात करो तो अंदर जा वेडी चलो तुम्हें आए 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 संदीजी आए तशीफ लाइए अब तो अब खाब खाब भीग बंगे से ठाकुर गणाने के संभी बन गए है वीग बंगो तुम सब लोगों ने मिलकर मेरे खराफ चाल चली है जिन्दीगी पर तुने मेरे पहर दबाए और आज मौका मिलते ही तुमने मेरे गला दबा दिया मेरी इज़त मेरे घर को बरबा तो ऐसमे कसूर मेरा ही है मालिक उस दिन जब रभी मेरे हाथ में छुडा देखकर मुझे कह रहा था कि आगर आप नहीं चाहते हैं कि मैं इस चुनाव में खडा रहू हूं तो आपने हाथों से मेरा खूल कर दीजैं मेरा सरधर से अलब कर दी इस वक्त अगर मैंने यहीं कि माला वाल इंच्छा लेगं, अब भी कुछ नहीं ही, तो मैं जित्रों रप्या पैसे, इन्मेरिक पैस का कवसे पयां, तुम 테शाथ मेरे जादा है, तुम को gi्गता हूं, नहीं मालत है ऐसा मत पही है मेरी मान मुर्यादा इजजट आबरू अब सब कुछ तुमारे हाथों मैंने हाथों से सारी जिंदगी तुमें रोटी कपड़ा अनाज रुपया पैसा इजज़ सब कुछ किया है अब यही हाथ पेलाए मैं तुम्से भीट पांग रहा हूँ अगर मेरी बेटी को मालूब हो गया कि मैंने जबर्दस खलत ही की है और अपनी जुद के जुवें को सदाओं पर लगा बैठा हूँ तो वो मेरे मूँ पर थूखेगी जाओ जाओ अपने बीटे को जाकर समझाओ और यह पागलों की तरह चलाती बीट को यहां से अठाओ वागी हम सब प्रेटकर अपने हिसाब कर लेंगे सोच के लिए देखो कोविन इतने दिनों तक तुमने अपने हाथों से मेरे पैरों को दबाया है अगर को तो आज मैं अपने सब तुमारे पैरों में रखने की नहीं मालिक ऐसी बाते कर मुझे पापी मत बनाईए मालिक मैं कोशिश करता हूं कि अगर है गंभाई कि तो यहां से चुप चाप चलाजा और सबसे कायदे कि यहां से चले जाए भाप का मान ज्यादा है, बाप की जिंदगी का कोई मान नहीं है, आज तक मैं सीना ठोक कर लोगों से कहता है यह मेरा बेटा इसकी रगों में मेरा खून है मैं इसका बाप हूं मगर नहीं आज तो लगता है मैं नहीं यह सब दाओं वाले तेरे बाप है अगर यह शफ किसी और ने कहे होते हैं तो उसका सर कटके जमीन पड़ा होता है आपने गाव वालों के सामने मेरी मां को गाली दी है इन गजदारों की वफादारी में आपने मेरी मां के पवित्रा हाचल पर किचड उचला है इसके बावजूद मैं खामोश हूं यहीं इस बा कि मैं इस रिष्टे को भुला दो उसकी हादों को पार कर दो अब यह से चले जाएए चला जाएए यहांसे मैं यह कभी सोच जी नहीं सकता था कि सारा गाव जो मेरे लिए जिन्दा बाल जिन्दा बात के जारे लगा रहा है एकदम उसकी तरह हो जाएगा इस परेव हुआ है बेटी परेशाथ पुश्वास घात हुआ है मुझे बाफ करते बेटी मुझे बाफ करते बेटी इस अपने इस हरकत के लिए आपको अपनी बेटी के सामने हाथ चोड़कर माफी मांगते हुए शरम नहीं आती और अब फाइदा भी क्या है माफी मांग नहीं है तो जाकर उनसे मांगे जो बाहर करें नारे लगा रहे हैं कंचर एक बाप अपने केखोई पर शरमिंदा है वो तुम्हारे सामने हाथ जोड़कर सर जुखा है माफी मांग रहे है अगर तुम उन्हें माफ नहीं कर सकनी तो मत करो पर कमसकम उनका अपमान तो मत करो तुम क्या चाहती हूँ कि वह बाहर निकलकर उन लोगों के पैरों पर सरक्तर उनसे माफी मांगें जुआ इन्हों ने खेला है गलती इन्हों ने की है तो फिर माफी भी इनहीं मागनी पड़ेगी जुआ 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 है जुआ है यहां तो शादी प्या का जगड़ा है ठीक है जो भी है आप लोग बाद में आना यह लोग यहां पर रिष्टे की बातचीत करने के लिए हैं हम भी रिष्टे की बातचीत करने के लिए हैं हुजूर क्या मतलब मतलब यह कि इसे पड़ लेजिए अब है आप अधार प्रवार्व बड़ी बेशर्मी ठाइला रहे हैं यह दस्खत आपने अपने होश में किये या किसी के दवा में आके किये या किसी के जोर में करने से पहले आप लोगों से कह सकते हैं कि हमारी सलाह के बिन आप तस्तकत नहीं कहा आप जब लड़के के महाबाप को मैं घर में शादी की बात करने के लिए लेकर आया हूं अपने ख़ड़ा करके रख दिया है कि अपने खड़ी हुई काय को आप जितना भी मार पीट लो अपनी घर्दनी जुकाती किसी तरशी बनवाने के लिए अपने सोच कैसे लिया कि मारी बैन एक ऐसे आदमी से मंगल सूतर बनवाले की जिसे एक वक्त की रोटी खाने के भी लाले पड़े हो क्या आप धरम राज क कि अब अगर किसी को है तो सर्फ बुझे और मैं खाने के लिए और ऑन खाने के लिए अगर किसी को है वो सिर्फ बुझे और मैं खामोश हूँ बाहर सारा गाउं इनका दुश्मन बनकर चौकट पर खराब उदर लड़के वालों को तुमने बुला रखा है क्या गुस्सी से तुम्हारा दिमाग इतना खराब हो गया है कि तुम सबके सामने अपने पिता का अपमान कर रहे हूं उन्हें गाली दे र मैं आगया हूँ कहो क्या कहना है आपके पिता जी ने कुछ बताया नहीं हाँ बताया फिर भुलाइए दुलन को आजा हार मंगल सुसर सब कुछ तैयार है सिर्फ दुलन का इंतिदार है और अगर हम इस शादी के लिए तो तो हम आपको जबरदस्टी राजी करवा लेंगे क्यों है इस गाउ में हमारी खुशिया हमारी शान और शौकत तुसे देगी ने गई इसलिए मेरे डैट को धोका देकर गलत बात लेको आकर ट्रैकमेल कर रहा है इस सौज़ा की तुद्धे क्या किमत जी है वो किमत ले और दबाओ यहां से तुम्हारे पैसे मेरे पैरों की धूल के बराबर है पैसे देकर तुम मुझे खरीद नहीं सकते हैं अगर चाहो तो बेटी देकर दमाद बना सकते हो क्यों भाई हो लगता है तुम लोग यहां पर दंगा फसाद करने के रादे से आयो ठीक है खड़े रो अभी पुलिस प्रिपाज़त में अगर यह शादी होगी तो और मताएगा क्यों भाई है यह जो दो जबनों के बीच छे इंच लंबी जबान है ना वो सिर्फ हिले तो ठीक है हाथ पैर हिलाने की कोशिश करोगे तो देख लो मेरे पिछे कितने हाथ है ऐसी धुलाई होगी कि कोईबा की सब्सक्राइब अच्छी बात है तुम्हारे सीले में कितना दम है पुलिस को आने दो चीर के देखनूंगा मैं मारो मालिक और मारो जी भर के मारो ऐसा बेटा पैदा करके मैंने जो पाप किया है उसके बदले में आपने मेरी जान ली तो भी कम है मारो मालिक पाले जबान जलाता है जबान जलाता है दो जान जलाता है को सबक्क्राइब और प्रड़ खुला और नहीं उस सुवर के हाथ में हाथ देने से बैते रहे कि आप मेरे भेंग को किसी कोई में तकेल देते चार दिस को रोना रोकर चुप हो जाते आप खामोश की हुए कोई पाई सोचिए नी तो वो कुटे घर के अंदर कुछ आएंगे बोल ये मेरे सामने सुरफ एक ही रास्ता है मैं मैं हाथ में हत्या कर लो गंचन लेकिन के क्या हालत हो रही पेटी फैसला तेरे हाथ में है तू ही फैसला कर सकती है क्या फैसला रहे मा फैसला कर सकती है मैं ऐसे वांटे sciences में मेरी पुक्तों आगए आउन कांप लोग्तwo कर आज बेकर मेर्टि के फैसला कर सकती है सुखिए है खबर्दार हम इजद्दार लोग है खेरत्मन इंसान है जाहर पी के जान देदेंगे लेकिन अपनी बेटी को दाव पे नहीं लगाएंगे तू लाने से तुम पर अगर तुम्हारा बाकी ठाकुर खांदान से को संबंध है और तुम्हारे खुन में एक भी खत्रा इजद का पाकी है तो सारा खांदान सेहर पी के जान देदें चलो जी निकलो इन बेगरत इंसानों के घर से सर जुका कर चलना सिखो तुम आमीर लोग तो सर्थ गरीबों को जुका ना जानते हो खुद जुबना नहीं जानते हैं लेकिन यह उपर वाले का उसूल है जो उचा उड़ता है वो नीचे गिरता है ख़द चलो अरे मां वहां क्यों घड़ी है इधार आज तेरा बेटा तेरे लिए बहू लेकर आया है तोनों को आशिरवाद नहीं देगी जुब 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 जीयो सदा सुखी रहो बेटा गंजन जानती हो यह क्यों नहीं यह वो औरत है जिसने तुमारे पती को जनम दिया मेरे लिए इनका दर्जा इस घर में भगवान के समान है अगर यह मेरे लिए भगवान है तो तुम्हारे लिए भी भगवान है जाओ भगवान के चरण शुगर आशिरवाद को नहीं नहीं इसकी कोई ज़ाओ तो चुब रह्मा क्या इरादा है मुबार्क हो मुबार्क हो जिंदेगी में पहली बार सर और शेरी जुका है मालिक कुछ मिठा नहीं बना है मालिक मीठा तो आप उस दिन खाते हैं जब किसी से बदला लेना होता है फिकर मत करो चंडी मामा मू मैं मिठा कराऊंगा रवी तुम हाँ मैं आपके लिए मिठा ही लाया हूँ माने खास कर भीज़ाई है मा का कहना है यह शादी सिर्फ आपके करन हुई है वरना नामुम्किन थी भगान इस गाउं की हर मा को तुम्हारी मा की तरह समझदार बना दे जो खुशे कि किसी भी मौके बर अपने भाईयों का मूँ मिठा करना नहीं भूलती है तुम्हारे लिए खास तोफा अपनी तरफ से लाया अपनी तरफ से खोल का देख लो यह तो खंजर है मुझे क्यों देर है ताके मेरी पीट पर घौपने के लिए तुम्हें खंजर तलाश करना ना पड़े वैसे तो लोगों की पीट पर वार करना तुम्हारी पुरानी आदक है तुम्हें तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि मुझे सलील करके इस खाव से निकाल दिया जाए लेकिन तुम अपने शैतानी इरादों में कामियाब नहों सके तुम्हारी शिकस्त हुई मेरी अच्छाई और मेरी इमांदारी ने तुम्हारे नापाक इरादों को कुचल कर रख दिया और मैं जीत गया तुम्हारी बक्वास खत्म हो गई अभी कहना कुछ बाकी है कहने के लिए तो इस दिल में इतना लावा भरा है कि सुनते सुनते तुम्हारे कानों के पड़ते चलकर खाक हो जाएंगे कि अगर मैं सचाई बयान करूंगा तो तुम्हारे हातों से होश के तोते उड़ जाएंगे अगर तुम समझते हो कि एलेक्शन तुमने अपने काबियत के बल पर जीता है तो तुम बेवकूफ आदमी हो और तुम्हारी कमाखली मुझे रोना आ रहा है क्या मतलब मतलब यह है जनाव रवी सहाब कि आप एलेक्शन जीते ने बलके जिताए गए जिताए गया अगर आप अपने यादाश पर डालेंगे तो आपको याद आएगा कि वह मैं था जिसने थाकूर के खिलाफ एलेक्शन लड़ने पर उखसाया तुम ने किया मेने किया मगर क्यों इस क्यों का जवाब बहुत भुट जुबावा है जीता क्या है मंदिर से आने वे कितना वक्क लगा दिया नहीं भया मैं मंदिर नहीं गए थी मंदिर यह प्रकान गए थी तप्षाइए आप नारास मत होना मैं चोटी ठाकर सूरिय परकाश से मिलने गई थी सुरी पर घर से हां बह्या क्यों हम एक दूस्य से बहुत प्यार करते है उन्होंने आपको ऐप ठ्रफाद के पना कि शन designer को के और को मुंटकिन माना कि हम भी ठागूर हैं महला दोग कर अमीर है हमारे बहुत अमीर बहने पहल मैंने ने की थी पहल उनी की तरह से हुई थी, वो मुझे बहुत प्यार करते हैं, कहते हैं, तुनिया इदर की उदर हो जाए, मैं शादी तुमी से करूंगा, गीता, ठीक है, अगर ऐसा है तो उससे कहो कि अपने बड़े भाई से शादी की बात करें, भाईया, वो बड़े ठाकों से बहुत होगा, यह क्या बात है, शादी का वादा भी करता है, और बड़े भाई से ड़ता है, अजी बात है है तो, भागवान के लिए जाओ भाईया, चितनी जल्दी हो सके, हमाहीं शादी करवादो, वैसे भी बहुत देर हो चुकी है, अगर और ज्यादा देर हो गई, तो उससे जिया नहीं जाएगा भाईया, ऐसे जिन्दगे से तुम मर जाना ही बेटर है भाईया, यह बागवान, यह बागवान, भाईन एक बार मुझे, तो इचिता मत कर, मैं जाओंगा, इतना नीच रिष्टा ने कर, हम खुरिया वनशी ठाकरों की हवेली के अंदर आने की हिम्म मुझे ठाकर साथ, उन दोनों बच्चों की प्यार ने दिलाई, और दोने दूसरे को बहुत चाहती है, तुरिया प्लगाश, जी भाईया, यह बेकारी क्या बखवास कर रहा है, यह क्या चाहता है कि तुम इसकी बेहन से प्यार करते हो, क्या यह सच है, हाँ भाईया, मैं जी अगेता से बहुत प्यार करता हूँ, उससे शादी करना चाहता हूँ, जो लड़की इस खर की नोकरानी बनने के काबर नहीं, तुम उस नीच लड़की को सुरिया वन्शिटाको खांदान की बहु प्राना चाहते हो, जो लोग हमारी चौकर के बाहर खड़े होका भीक म मेरी मासु बेहन की गर्व में आपके वाही का बच्चा है, यह बहुत पुरानी चाले हैं चंडिदास, कि पहले ठाकों खांदान के बीच को पेट में उगा लो, फिर दुमका कर अपनी बेटी अपनी बेहन को उस खांदान की बहु बना दो, गरीबों की बेटिया ठाकों क कि बच्चों की मा बन सकती है, मगर उनकी बेविया नहीं बन सकती है, ऐसा जल्म मत कीजिए, मेरी एक ही बेहन है, उसके लिए मैं आप से द्या की भीग मंगता हूँ, भगवान ने आपको भी एक बेटी दी है, अपने बेटी की खुश्यों के सतके में मेरे बेहन की जोली म बेग दी दी आपक बेटी आपको बेटी है, अपने पुश्यों की खुश्यों की खुश्यों के सतकी में बेटी। पास बामा पास तुम अपनी बेहन को प्यार करती हो ना हाँ इसी तरह हर भाई अपनी बेहन को जान से ज्यादा करता है बेटे उस दन से मैंने मैंने खसम कही कि मैं उस ठाकुर से बदला लूँगा मैंने पड़ती किया लिए कि मैं उसका सारा गरूर सारा घमन निचोड कर रख दूँगा उसके अंकार के चीटर उड़ा दूगा क्योंकि मैं जानता था कि ठाकुर की भी बेटी है एक दिन वो भी जवान होगी और उस बेटी की जवानी की तलवार से मैं उस मगरूर ठाकुर के घमन को काट कर उसके कदमों में डाल दूँगा मैं ठाकुर के करीब पहुंचने लगा उसका विश्वास चीतने के लिए ताकि एक दिन दीमत बनकर मैं से खोकला करती हूँ राज लगातार दस साल के इंतजार के बाद मैं अपने मकसद में कामयाब गुआ हूँ अब अगर ठाकर जो गरीबों से नफरत करता थे रहाग जिसकी अपनी बेटी एगरीब की बीवी बनकर मैलों से जोपने में पहुंच गयी लगा, माहन हो मामा, सच मुछ भी माहन हो के बिटा है मान तु तो मेंने तु स्रफ अपनी बहन का बद्द लिया है अगर तुम तो गांगी हर बहना बत्ता ले-खरीब इस गरीबी गरीप की बहन होती है और तुम गरीबी की इसट बद्द ले रहे हैं अब के जुटे बर्तन के एंतजार कर रही है। simplu कित तुम लिए हैं। भावी भूग ही रहे और हम खा लें यह कभी हो सकता है भूग और फा के सहने की आदत तो हमें है भावी को तो नहीं इसे तो बाद अदमी सहन करने की आदत पड़ गई है मत कहले जब आते कुल बुलाएंगी और पेड़ में चुहे दोड़ेंगे न आपने आप पटा चल जागे our प्रूख का चीज होती है मुझे पता चले या ना चले इसकी कि इसिकरण करने के जरूरत ही है मैंने कह जारा कि में खाना नहीं खांगी मतलब नहीं खांगी आप पनेंनी कईनगी तो हम भी नहीं खाईंगी यह आप आप किया लगा रखाया तेरी बभू है तू बॉल, तू यहाप टूपकान खान्देरोEM क्या खाणा है अबने हैं अबिस सक्षादब भी शाननार लगना रहा है ऐसा लग रागा के पट में शेद कबाली गा रहा है कि अधर वारत की जिंदगी की सब्सक्राइब उसके चेहरे पर पड़ा हुआ गूंगत उसके हाय की निशानी जिसे उसका पती उठाता है और जिंदगी की नई सूरत दिखाता है लेकिन तुम तुम तो आधी हिंदुस्तानी हो आधी इंगलिस्तानी हो गुरूर तुम्हारा जिवर है और जिद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् अमीरी गरीबी का मेल है हमारा ये मिला अमीर गरीब समझ भुचकर प्यार से एक हो जाएं इसी का नाम है सोशलिज्ज मैं भी कितना बेखुफ हूँ तुम चुपो और मैं बोले जा रहा हूँ तुम भी बोल सकती हो लेकिन तुम बोलना नहीं चाहिए ऐसे मौके पर लिड़कियों का शर्मा जाना लासमी है शायद तुम भी शर्मारी होगी यही सोचकर कि किस गवार जाहिल से पाला पड़ गया खर्चो इन बातों को आओ मत चुओ मुझे अगर तुम सच मुझे घैरतमंद इंसान हो तो बिना मेरी रजामंदी के मुझे चुओ के नहीं यह मंगल सूत्र मुझ पर लाद दिया गया है लबर गस्ती लाद दिया गया है लेकिन एक बात याद रखना इस जनम में मेरा दिल तुम्हें पती स्विकार नहीं करेगा कभी नहीं करेगा मैंने तुम्हारे गले में मंगल सुत्र पहनाया इस लिहाद से आज की राद जबरदस्ति करके भी मुझे पती का अधिकार पाने का हक है लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा जब तक तुम अपने दिल से मुझे पती स्विकार नहीं करोगी तब तक मैं तुम्हें नहीं चूंगा अपनी मा के चरणों की सावगंदा चांद गगन से फूल चमन से रह नहीं सकता दू यही हरे यही नस को दीव से जोती सीव से मुझे मिलने पर मजबूर यही हरे यही नस को यही हरे यही नस को जैसे कच्चे काथ के धर्वन ऐसे है यह प्यार के बंधन जैसे कच्चे काथ के धर्वन ऐसे है यह प्यार के बंधन तोड़ सके न छोड़ सके न बड़े बड़े मखरूर यही हरे यही दस तो जीवन साथे साथे न छोड़े एक दूजे का हाथ न छोड़े यही दस तो यही हरे यही दस तो चांद के गन से फूल चमन से रह नहीं सकता दूर यही हरे यही दस तो दीव से जोती शीव से मूती मिलने पर मजबूर यही हरे यही दस तो यही हरे यही दस तो यही हरे यही दस तो कर दो कि दिख कि लगए तो अपने हाथ से सर थपते बालो मैं तुम्हारा पसंद दिदापती नहीं हूँ और चुना मना है यह लो मा लखबी चाची काकी जल्दी आओ बीने तिकट कर तमाशा देको कैसे पेट की हाथ में ख्मान का फॉलाद पिगलकर मुं मन जाता है अरे किसने ठीक कहा है देख खाली तो इमान खाली यह अरे मैं धाका पड़ गया रूकी बिली बावर्ची खाने का खाना का गई सुबा उटकर हम लोग को भासी खाने का एक निवाला तक नहीं मिलेगा हंडिया चाटगी और तुम लोग इसके लिए फागे कर रहे थे कि यह नहीं खाएगी तो हम लोग नहीं खाएंगे अरे मुझे तो लगता है रात को चुना का सब खाना खा जाती है देखो कैसे चोड की तरह देख रही है अरे मजा कामा मैं तो खुचिक अच्छी गुटा हूँ अपनी घरवाली दे खाना खा लिया बड़ी चोड है मेरी पत्नी आपका अपना घर है आपके लक्षमी चरो मेरे लिए खाना बना दो तो मैं रात और रात उटकर आपके लिए खाना बना देख वोली अभी बना दो गरम-गरम खाना नहीं इस वक्त मेरे तन बदन में ऐसी आग जल रही है कि बेशरम बनकर खाय हुआ बासी खाना भी इस बेशरम आपके जोग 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 अब इविम तेरी बात कर रहे थे साथ सार उमर है मेरे बेटी की हाँ नहीं डादी नहीं ऐसी बद्दूया भर दिजे सो साल तक में यह दोख नहीं जह सकती उस नर्ग में नहीं रह सकती मेरी खुशिया, मेरे अन्मान, मेरा सुख, सबको चलकर राख हो गया है एक कैसा अन्याइ किया है आपने मेरे साथ कौन से जनम का आपने मुझे बद्रा लिया है बोलिए बस बेटी, बस रोबाद बेटी, रोबाद मेरे साथ कोई नहीं आया वकेली आई है क्या हा मा, मैं अकेली आई हूँ घर में बताकर आई है यह नहीं अरे तुमने तु बिल्कुल वकेल की तरह जरा करना शुरू कर दिया बेटी को देखका खुशी नहीं हूई बस बोलती जा रही है, अकेली आई हो, पूछ कर आई हो यह नहीं आई हो, बेटी से ज़्यदा तुमें इस टीविय करें मारे बाप से मिलने आई है, किसी से पूछने की क्या शुरूरत है डैदी, आप से मिलने के लिए तिन बहुत बेचेन हो रहा था इसलिए चलिया है, अब मैं वहाँ नहीं रह सकती ठीक है, बेटी, अब तुम्हें वहाँ जाने की कोई शुरूरत नहीं, आज से तुम यहीं रहोगी नहीं डैदी, अब हम इस गाउ में ही नहीं रहेंगे, यहां से बहुत दूर चले जाएंगे खंचन, शरीफ खांडान की बेटी यह जान दे देती हैं, लेकिन भूल कभी ऐसी बाद जबान पर नहीं लाता इस शिक्षा इतनी तालीम के बाद तुने यहीं सिखा देखो पद्वा, इस वक्त मैं किसी वजूर बैस पर नहीं पढ़ना चाहता अले तुम्हारी बेटी है, दुखी है, इससे दलासा देने की बजाए, उल्टा नसियत के कड़वे घूर पिलाने शुरू कर जिए तुमने आपका यह मीछा प्यार किसी दिर इसके लिए तहर बन जाएगा और मेरी यह कड़वी नसिया, किसी दिन इसके लिए अम्रित साबित होगी अहो, चल बटी चल, यह सट्या गई है, इससे भास करने ब्रुकुर फजूल है चल, चल बटी चल, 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 चल क्या ए, इदर क्यो आया बे, चुबह, गंचन, गंचन ए, उसे क्यों बुकार रहा बे, अच्छा बे, तो सुन बे, तू मेरा साला और मैं तेरा जीजा हूं बे, और मैं अपनी घरवाली को ले जाने आया हूं दे ओ, तेरे साथ नहीं जाएगी बे, तेरे को जो कानूनी कारवाई करनी हो, कर ले, सरपन बनने की धोच हमाने आया क्या, जा बुला ले अपने पंचायत को, और नाक रगड कर बिंती कर, कि हमने तेरी पत्नी को अपने घर में कैच करके रखा है, और हम उसे तेरे घर नहीं बेजेंगे, लेकिन बेटे, इसका जवाब है हमारे पास, जिस तरह तुमारी भेन उसके पती को बसंद नहीं करती, और तुमने उसे घर में बिठा कर रखा है, उसी तरह हमारी भेन तेरे को बसंद नहीं करती, इसलिए हमने उसे घर में बिठा कर रखा है, अबे वो अकल क कमजोर और नाम शक्ति सिंग अगर आज मेरा जिजा मुझसे कहे के वो अपनी पत्ली को घर ले जाना चाहता है तो मैं उसे खुशी से बाजे गाजे के साथ आज ही रवाना कर दूंगा बे तुछ बुस्दिल के तारा आपने घर में छुबा का नहीं रखता है समझा तुम ब कि अपाहीच वाली जिंदगी गुजारती रोती रह जाओगी और मैंने चाहता कि मेरी पत्ने की यहालत हो इसलिए आज मैं तुम्हें कहे कर जा रहा हूं कल तक शराफत से घर चलिया ना नहीं तो मैं तुम्हें सरे बजार खजिटता वाले जाओंगा याद रखना कल तक स तुम्हारा अतामाद मुझको मिला करें लगा मैं दूसरी शादी कर रहा है दूसरी क्या वह पचास्वी शादी करें अच्छा पचास्वी शादी करें तो तुमको को पचास साल की बीवी नहीं मिलेगी जिस आदमी की ब्याता बैन अपने घर बेटी रहती है लोग उसके क्याइब करारो कॉर्णे क्या पूछ सोने इलंद कारšवे है तुम क्यों हमेश्या इकिर्फनारी करते रहते हो यह टो बताओ कि तुम हमारी तरफ हो यह तो कि टर essas क इसकी जनदोगी जब तक मैं जैंदों मतलब दढ़ी और नहीं यह मतलब चार दिन की जंदगिय स extremi नो घॡशात परके बता, तुम्हें क्या करना है? मैंने फैसल ही है, मा. सोसाल जने का? requirements, नहीं यहीं रहने का. अगर तुम बहार नहीं जाओगी तो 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 मेरी जिंदीक का ंजम होगा? सार सूच के देखो. बहुत सोच विचार करने के बाद ही पैस फैसले पर पहुंची हूँ, मुझे उसकी जरूरत नहीं है, तुम्हें ना हो, लेकिन हमें तो है, क्योंकि हम लड़की वाले है, कंचन, लड़की की शादी सर्फ एक बार हो, तुम्हारी शादी हो चुकी है, उसे तुमारे गले में मंगल सूत्र पहना कर तुम्हें सर्ष कर लिया है, तो क्या हुआ, महसादी गस की डोरी की खातिर, मैं अपने सारे अधिकार गवाने के लिए तयार नहीं हूँ, मैंने अपने जजबातों का गला तो घोटी दिया है, लेकिन अब अपने आर्मान, अपनी आजादी और अप इन सब के कुर्बानी दे कर एक घुलाम की तरह किसी और आदमी की खातिर जीना मुझे मंजूर नहीं है, मा, जीना तो तुम्हें होगा, मगर मेरी लिए ये मंगल सूत्र एक ठासी का ठंदा है, ठासी का, अब तुम्हारी चाल चलन पर मुझे शक होने लगा है, मा, कहीं, क हो धुरा जिद्धी है, लेकिन क्या तुम नहीं हो, बेटी, मैं जानती हो, तुम्हारा मन पसंद नहीं है, लेकिर अगर तुम चाहो तो अपनी पसंद नापसंद के बीच समझोता कर सकती हो, तुम्हे उसे भगवान समझने की जरूवत नहीं है, लेकिन इंसान तो समझ सक अगर फिर भी तुम्हें यही रहना है तो खीच के निकालो अपने गले से यह मंगल सूथ और जाकर देआ उसे क्या हुआ अभी तो चिला चिला कर बहस कर रहें थी अब क्यों चुक हो गई मतलब ऐसा करने के तुम्हें हमत नहीं है ना तुम्हें क्या इस धर्ती पर जन्म लेने वाली कोई भी इस्त्री ऐसा नहीं कर सकती तुम कह रही थी ना कि यह तुम्हारे गले में आसी का फंदा लेकिन फिर भी हमारे देश की इस्त्रीयों के मन में न जाने क्यों इसके लिए भक्ति और आदर की भावना है इसलिए एक मर ओर सुचलोग, फेर तुम्हारे तुम्हारे ङाओ झाल प्सकावाएब! मेरा जीना हराम कर दिया, अब दूसरी रस्ती से मेरा मरना नाकाम करना चाहते हो, हाँ, इसलिए कि अगर मैं अचानक मर गई, तो मुझे तरपा तरपा कर मारने की खुशी तुम्हे नसीब नहीं होगी, और तुमने ये रास्ता क्यों अपनाया माया अच्छी तरह जानता हो, क्योंकि तुम मेरा मुकबला ना कर सकी और हार गई, इसलिए तुम्हे तालाब में छलाग माने का फ़स्दा कर लिया, तकि तुम्हारे खुन का इल्जाम मेरे सर पर आए, पको मत, मुझे इस फैसले पर मजबूर करने वाले तुम हो, तुम तो मुझे पहले ही मार चुके तुम्हारी जिंदगी का तो एक ही मकसद है, कि अपने से उचे लोगों को तुम अपनी तरह नीचा बनाओ, मेरा दोश क्या है, यही कि मैंने एक ऐसे माहौल में जनम लिया, जिनके असूल तुम्हारे असूलों से अलग है, इसलिए एक प्री के लिए पुर्ष के दिल में जो हम जर्दी की भावना होनी चाहिए, उसे परे रखकर तुमने मेरे साथ हैवानों का सलुक क्या है, तुम सच मुझे एक इंसान नहीं हैवान हो, जी भर कर रो, तकि तुम्हारे सर पर जो जुनून सबा रहे, वो उतर जाएगा, तुम्हारा इल्दा में ही है ना, कि मैं जिसने तुम्हारी खुशियों का खुण कर दिया है, मैं जब तक जिन्दा हूँ, तुम्हें चाहिन नहीं मिलेगा, ठीक है, जिसने तुम्हारी खुशियों को मिटाया है, तुम अपने हातों से उसे मिटा दो, ताकि तुम्हारी खुई हुई खुशिया फिर से जिज़क क्यों रही हो अगर मेरी मौत तुम्हारी जिंदगी समार सकती है तो मैं खुशी-खुशी मनने के लिए तया हूँ बास आवर धक्का दे दो मैं मजाद नहीं कर रहा हूँ मैं सवगन खाके कह रहा हूँ अगर तुम्हें हिम्मद है तो मेरे तीन गिन्ने तक मुझे ठक्का मलके तलाब में गिरा दो एक दौ तीन तुम्हें हिम्मद नहीं है बस दिला तुम इसलिए तुम मरने के लिए चिरीआई गरिबों को तुमने एकदम नीज समझ आए इसलिए तुम्हें मेरे साथ जीना पसंद नहीं तुम्हें मेरे साथ जिने के लिए मजबूर करने वाला ये कला धगाई है ना एक बार सिर्फ एक बार तुम मुझे चुने की इजाज़ा दो मैं खुद उस थागे को तुमारे गले से निकाल कर फेग देता हूँ उसके बाद तुम आजाद हो जहाँ चाहे जा सकती हो जो चाहे कर सकती हो लेकिन जब तक मैं हूँ तुम मर नहीं सकती और सुनो आज के बाद तुम उससे पुछे बगार अपने मैं के नहीं जाओगी चलो घर चलो शादी और मैं तुमसे कभी नहीं अगर क्यों तुझे क्या नहीं तुम समझते थे कि मैं तुम से प्यार करती हूं है ना बोुद्ध ऑल सवार होकर तोकर मारूंगी उससे अपना बदला लूँगी रवी यह हमारी कहानी में रवी कहां से टपक पड़ा है कहानी तो रवी से ही शुरू होती है प्यारे बीच में तर तुम आ गये हो मैं मरती थी उस पर उसके सामने अपना दिल रख दिया खुद को उसके हवाले कर दिया मगर उसने उसने मुझे ठुकरा दिया सलील करके धुटकार दिया मेरे मन में बदले की आग उठी में किसी भी हालत में उससे बदला लेना चाहती थी मेरी नज़र तुम पर पड़ी तुम्हारे जर्य में उसकी बेहन का घर उजार सकती थी और यही सोचकर मैंने तुम्हें फासना शुरू कर दिया क्योंकि वो अपनी बेहन को बहुत चाहता है उसका घर बचाने के लिए वो मेरे पास ज़रूर आता मैं कोई तरी बीवी नहीं जो मार खाके चुप हो जाँगी एक उंगली लगाएगा तो चिला चिला के सारे गाउं को जमा कर लूगी समझा आपे चल निगल जा आप तेरे घर में बचा ही क्या है तेरे जैसे तो हजार नौकर रख सकती हूं मैं जरूरत हो तो आ जाना आपे चल निगल जा मैंने आपसे कब कहा कि मैं दूसरी शादी करने वाला हूं तो मैंने तुमसे कब कहा कि तुमने मुझसे कहा कि तुम दूसरी शादी करने वाले हो क्या मतलब मतलब यह कि इन्होंने बंडल मार दिया हाँ लेकिन क्यों अरे भाई तुम्हारी बीवी अपने बाप के घर जाके बैठी हुई है तुम्हारी बेज़ेती होगी कि नहीं क्या वाले कजी कजी बादे करते हैं इसको कईटे कहीं पर निगाएं कईपी निशाना अरे कि उसकी बीवी किसी और मर्का हाथ हमने वाली है उसकी मार्दान की खत्रे पाज जाएगी वैसा बारूद बन जाएगा जो आख से तो आख से पानी से भी आख पकड़ लेगा इसको कशते हैं एक दिया सलाइचे दो ठमाका का कशा लगा मेरे नुश्का नीम हाकिम खत्रे जान जैसा बोलो बेटा अभी बोल लो जिद धमाका होगा पूरा गाउं धमाके से हिल जाएगा तब तुमको मेरे लुस्रे की कदर होगी आज बहुत अच्छे है जा बाद है अज काम करने वाली औरते कम लग रही है ए तुलसी तेरी बैन काम पान नहीं आई गर में चोट आज अपनी घरवाली को लगाता हूं सुनो अज एक दो मज़ूर औरते काम पान नहीं आई चलो तुम शुरू हो जाओ अरे रभी भीया रोपाई का काम ये क्या जाने नहीं जानती तो क्या बाकी औरते क्या माके पेरसे सिक्का रही है आखे देखेंगी हाथ काम करेंगे अजया मैं दन में आजया अरे घुर के क्या देख रही हो इचड़ में कदम रखतो हुए पाऊंची जग रहे क्या उसन तो बाद रोब जाड आई थी यह हवाली जमीन है ये करूंगी वो करूंगी आखरो अरे चलो जलनी जलनी याला जब दाना में अच्छी ओनी जाए इसाप देख देख दरनाऊ ओ या मिनिस्टर की तरह पेड लगा रही हो अगो वारी आज या बीज़ को अजो प्रवा या वाद लगो ए छोक्री, मेरी चपल कीचोर वे खराब होगी दरसाब करने से लोबान, तुम मेरे बाप से रोज सो सो थपड़ खाते हो, वो भी कस-कस कर, तुम ये नौकरी छोड़ करें, दूसरी क्यों नहीं कर लेते, अब पता चला, तुम पर असर ही नहीं होता, अब जया, तू क्या खाक समझा, बिलकुल नहीं समझा, असल कहानी का ढटकन तो मैंने तेरे सामने खोल ही नहीं, लेकिन अगर तू वादा करे, कि ये रास्तू अपने बाप पर भी जाहर नहीं करे था, तब से मेरे गाल में इतनी खुजली उठने लगी, कि उसको मिटाने के लिए कस के जूता मारना पड़ता था, अब तुम ही सोचो, अगर दिन में सौ बार मेरे गाल पर मुझे कस के जूते मारने पड़े, तो मेरा क्या हाल होता, हैं, नमबर एक, हर हफ्ते नया जूता बदलना पड़ता, नमबर दो, कंधा जड़ से उखड़ जाता, नमबर तीन, कस के जूते मारने के लिए मेरा पूरा वक्त गुजर जाता, तो मैं खाता और कमाता कहां से, हैं, हां, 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 उल्टा, मुझे एक नौकर रखना पड़ता, जो दिन में हर पांच मेंट के बाद, मेरे गाल पर कस के जूते मारता, हां, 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 दरसल ये मेरी चाला की है, कि मैं तेरे बाप के पास नौकरी नहीं कर रहा हूं, बलके तेरा सर्यल बाप, बीस साल से मेरी नौकरी कर रहा है, वो कस के खपड़ मारता है, और मेरी खुजली मिटाता है, औ साथ में पैसे भी देता है मेरी भूग प्यास मिटाने के लिए बेवकूफ अब तुम ही बताओ दुनिया में इससे वफादार नौकर कहीं किसी को मिल सकता है मगर तेरा बाप यि समझता है कि मैं उसकी नौकरी करता हूं तो वैसा नहीं बहुत बुदा बेवकूफ अच्छा तो इससे बताओ कि Twoya मेरे प्यारे लुबान, मेरे खदरदान, मेरे ओगाल दान, मेरे शराफ़त के पान दान, आज से मारना बंद, यह आप कह रहे हैं, बिल्कुल से ही कह रहा हूं, और तुम मुझे पीट पीचे तो क्या, अगर सामने भी खड़ा गाली देगा ना, तो मारना तो एक तरफ मैं त मेरे अगए फन्दापीजी से कुटा कहे, मैं वो कुटा खूँ, आथा, आपकी थाली में खाकर, आपकी पतीली में छेद करता हूँ, मर्ये, यह अब तुम नहीं मारूंगा, क्यों तुम शवीफ खान्दान के चश्म हो, और मैं थपड मारूंगा तो बढ़ जाएगा, इ अभशी तारीफ मेरी आज तक किसी ने भी लीकिल वो देखो वो रही तुम्हारी प्यारी सहली और हमारी कंचनभावि हाई कंचन, हाई कंचन, अरे ये क्या, तुम खेत में काम पर रही हो, अमला गुंबर जा रहा है, सोचा सुमें भी साथ ले चले, लेकिन जिब तुम्हारी हवेली पहुंचे, तो पता चला कि किसी अनपढ़ गवार जाहिल के साथ तुम्हारी शादी हो गई है, और वो भी त सुनिये, इन्हें मजदुरों की तरह काम मैं करवा रहा हो, और वो अनपढ़, गवार, जाहिल, जानवर, मैं हो, इस जानवर को रभी कहते हैं, तुम्हें शर मानी चाहिए, किस बात की, एक पढ़ी लेकी एडुकेटर लड़की से गवारों का काम करवा रहा हो, उसकी सच्चाई जूट में नहीं बादा जाएगी, अगर तुम जैसे पढ़े लिक्यों काम करने के बजाए, इस देश की धर्ती पे खेती करें, तो ये महान देश के लुटेगा, हला इंक राब आपाएगा, आज ये देश करीब है, कल ये सोने की चुडिया केलाने लग कुडिया। अरे पापने, इसने तो सब की छुट्टी कर दी, कंचन कई काम से, नहले पर तहला निक्टा हम, हा, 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 चल सर बुल्शन की, कि सज़ को करा, हुँ जल सर बुर्षन की तुझ को और आओ ना बाबा ना बाबा मैं ना आओ चल चल सेरे गुशन की तुझ को पराओ ना ना बाबा ना बाबा मैं ना आओ चल प्यार करना मैं तुझ को सिखाओ ना ना बाबा ना बाबा मैं ना आओ चल प्यार करना मैं तुझ को सिखाओ ना बापा, ना बापा, ना बापा, में ना आए ना, आप, ना, आए आज कर, आज कर कितनी सुहानी, रात होती है, आस्मा पे जाराप की, बरात होती है, बरात होती है, बरात होती है. चल दिन में, चल दिन में, चल दिन में, चल दिन में तारे मैं तुझको दिखाओं। ना बाबा, ना बाबा मैं ना आओ चल सेरी गुशन की तुझ को पराओ ना बाबा, ना बाबा मैं ना आओ जिन्दगी, जिन्दगी लेले के तेरा नाम गुजरेगी इस तरह कैसे भलाए शाम गुजरेगी, ये शाम गुजरेगी चल तुझ को, चल तुझ को, चल तुझ को मंदिर में दर्शन कराओ ना बाबा, ना बाबा मैं ना आओ चल तुझ को मंदिर में दर्शन कराओ ना बाबा, ना बाबा मैं ना आओ चल प्यार करना मैं तुझ को सिखाओ ना, ना बापा, ना बापा मैं ना आओ, चैसर बुल्षन की तुझ को कराओ ना बाबा, हाँ बाबा, हाँ बाबा, ना बाबा, मैं ना आओ ए निया, कहा हो गई, क्या हो गे सुझे? मैं, मैं रवी और कंचन की महलबत की सपने देख रही थी, वा, क्या चोड़ी है? सपनों की दुनिया से निकल परना ट्रेन निकल जाएगी हाँ बाबी, बाबी, मा, यह तो आँख के तरह तपर ही है हाँ, अब क्या होगा, रवी, क्यों विचारी पर खामका जलम तर रहा है बड़े घरानी की बेटी है, धुलत की छाम में पली है तुने तो इस विचारी को तपती दुब में जुलसा का रख दिया खड़े खड़े देख के आ रहा है, जल्दी से डॉक्टर को बुला के ला है, जाना, जा बाबी, आपके लिए जोशांदा देशी दवा बना कर बिला दू तो आपके माता पिता को बुला ला आप अपनी घर जाना चाहते हैं अब तुम्हे पिताजी को बेना मूँ दिखाएं ऐसे मर जाओ तो अच्छा है बैटी को मिलने के लिए इस तरह चोरी छुपे आने की क्या जरूरा था राकुर्सावा आपके बैटी यहां रहती है आपको से मिलने का पूरा अधिका रहे हैं आपको दुखी देखतर बाप के दिल पर क्या गुजर रहे होगी यह मैं अच्छी तरह जानता हूं क्यूंकि मेरी भी मा है बाप है पहन है और दिल भी बुखार ज्यादा है थोड़ी थोड़ी देर से कपड़े को नमक के पाने में भीगो करने के सर पर रखिए बुखार कम नहीं होगा तो फिर मुझे भुला लीजी आईए चुजी ठाकुर आईए मुझे कंचन से मिलना है जी हां अंदर आके मिलिया नहीं मैं सिर्फ मिलने नहीं आया हूँ बल्के उसे अपने साथ ले जाने के लिए आया हूँ अपने इस हालत में कैसे ले जा सकते हैं तेज बुखार की वजे से नीम बेहुशी के हालत में हैं वो किसी भी हालत में हो मैं उसे यहां से लेकर जाओंगा उससे या मरने नहीं दूँगा अगर उससे मरना है तो हमारे घर में मरें इस तम खुटने वाले छोपड़ने नहीं तो फिर आप यहीं रुकिए इस वत मा और भाईया घर पर नहीं वो आ जाए उनसे पूछ लिजी उनसे इजाज़त लेकर आप भावी को ले जा सकते हैं अपनी बहन को ले जाने के लिए मुझे किसी की एजाज़त की कौई ज़ूरत नहीं और उनकी एजासत की बिना आपनी भावी को ले जाने की इजा Specam तो मैं दिन कौन होती है मुझे रोखने वाले मैं कौन होती हो यह आप अच्छी तैरा जानते हैं बताने की जरुरत तो नहीं है जानता हूं अपने पते की ठुकराई हुए औरत अपने मनुज साइसे खुद के घर को बर्बाद करने वाली मनुज औरत है तू पहले चौकर से गढम बहां मिकाली हखवाज बंकर होज आसा बहां जब तक तुम अपने दिल से मुझे पती स्विकार नहीं करोगी तब तक मैं तुम्हें नहीं छूँगा अपनी मा के चर्नों की साउगन अपनी मा के चर्नों की साउगन मैं आपके इतनी देखवाल और प्यार की हखतार नहीं हूँ मुझे मर जाने तो ऐसा मता हूँ अगले जाएगी तुम अभी बच्ची है हर मा अपने बच्चों से तंग आकर इस तरह नारास हो जा तो दुनिया का कोई बच्चा बड़ा होई नहीं सकता मैं बेते हुए कल को भूल चुकी है तो भी भूल जाए बिलकुल भूल जाए मा जी कितना बड़ा दिल है आपका मैं अपनी आर्कतों पर बहुत शर्मिंदा हूँ हो सके तो अपनी इसकुनेकार पहु को शवा कर दीजा मैं जिस घर में पहु बनकर आई हूँ यह घर घर नहीं मंदर है और आप हमारे लिए भगवान है मेरी बच्ची आज है मा मैं भाईया को जाकर बताकर आती हूँ कि भावी ठीक होगे क्योरी चम्मक चलो उस दिन तो बड़ी सती सावित्रियों जैसे बाते कर रही थी अब आदी रात को कहां से और किस यार से मिलकर आ रही हो जबान संबाल कर बात करो शक्ती से मैं अपने भाईया को तलाश कर रही हूँ वो कमीना भी कहीं गुल जर्रे उडा रहा होगा कुछते कहीं के मेरे भाईया ने तुम्हें इस तरह मूं से गंदेशद निकालती में सुन लिए न तो तुम्हारी जबान कारतेंगी अरे जा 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 अपने भाई का हुआ मत मना अजब तेरी कुद्रत अजब तेरा खेल चुचुंदर के सर में चमेली का तेल अरे तेरा भाई कौन सा गयरतमन इंसान है जो आदी रात को रंगरली मना ले के लिए तुझे बात शुर देता है और खुच जा दरोर का सो जाता है मना तो उस हराम के पिल्ले को चाहिए और वो भी चुलू बरबानी में अब मैं इस अफमान को तेरे साड़ी के साथ पहुचूगा आप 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 तुने मेरे मुबे दूगा था थुका था ना अब ये घुलिया लेकर गाउं के अंदर जा हर कली हर घर का आदमी तेरे मुपे थुकेगा तेरे भाई ने मेरी भेएंड की इसद को उच्छा ला था मैं उस आरामजादे की इसद को मट्डी के अंदर मेला दूगा हमारे खानदान का सर जुकाया तो उसने किसी दे कुछ कह सगेगा, और ना कुछ थे सगेगा, हमारे खान्दान पर दुपीचर उचलाथा, और उपसका बज़ा तूरा हो गया हुआ कमोन, एडवर्ड क Öż कुर ना का बज़ा घिए करती है कुछ कर ne कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अगनी में लगाई है गरीब गास फूस की जोपड़ी में अपनी इसको पचा कर रखता है लेकिन आज उस शैतन ने बेज़िती के आग देगकर हमारी जोपड़ी की इसको चलाने की कोशिश किये और जब तक मैं इस अगनी में नहा नलो मेरी मन क्या अगनी ही पुझेगी है लक्ष्टी कोणा किसकी बात कर रही है तूँची कोठी मेरे नवाला नीच इंसान तुम्हे देटी करने के लिए तुम्हारा सथान नीच चा लिए हाथ में कुझे की जनी लिया को खुझा आया रजोने मेरे साड़ी को तारता आ कर दिया थाया उसने तुम्हारी बेहन की इस तत परहां दानने की कूशिश किये यह मशाल मुझे दे, मैंने अगर उसको और उसके खांगान को जलाका राख ना कर दिया, तो मैं अपनी मा का बिटा नहीं उसाग की जोले में तुमारी बहन की इज़न पर जाएगी, आयसक में एक ख्यास पर जीरे हैं कि कभी तु मेरे पाती का दिल बदलेगा, उन्हें अपनी गलती का ऐसास होगा, वो मुझे जविकार करके अपनी गैर ले जाएगी, लेकिन तुमारी लगाई हुई यास, इस गा किसी तरह आ रहे हैं, अगर तु चाहती है ये बात किसी को मालूम ना हो, तु जल्दी ऐसे भाग जा, तु मेरी बर्बा मत कर, वरना सब को पता चाड़ जगा, जै तु भाग जाओ इसमी भाग, तुझे मेरे सर की कसर भाग अच्छा, तो ये आग तु ने लगाई है, हाँ, ये आग लगा कर मैंने तेरी चिता ताहर किये, माँ जा लेको, हाँ हाई राद, आग? राद, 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 राद कर दो कर दो कर दो कर दो भाल ओो लेख लेख लए लेखं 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 हुभा, लेखो मा! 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 क्ठ voll क्ठ जाए नाग इस कुटा ना लगाए, इस कुटा ना लगाए उपजाल, अपर चल, ओर लगाए, हमेरे अग लगाए थै करे यह, ले ज़से, और पंचाइट के समने हादो खेड़से, चल, जाले कुटा यह क्या, यह कंड़ेसा मुग क्या देखनी हो कोई पूछे इस कमीने से कि मैंने क्या बिगाना था इसका इन गावनों ने क्या बिगाना था इसका कि मेरे अनाज के साथ साथ इन बचारे गावन वालों खानाज भी जिना डाला इसने पूछहिंसे! ठुम जुक्चाप क्यों खड़ा है? क्यों आग लगाईती तुने गौदाम में? क्या कसूर्था ठाकोर साथ क्या पाप किया था इन्होंने! वो क्या पाप था सर्फ मैं जानता हूं! मेरा भगबन जानता और पाप करने वाला जानता है! मैं उस खिलों ने पाप का जिकर अपनी सबान पर लाना भी नहीं चाबता हूँ कुल सब आप किसने की आप आप मुझे बता अरे मुझे बात कर कमीने जसे जुखा है क्यों खड़ा है तू नजरे जुखा कर इसलिए खड़ा हूँ कि मेरी आखे तुम्हारी मनुष शकल देखना नहीं चाहते हैं देखो साले आराम खोर को एक तो रंगी हातों पकड़ा गया फिर ना तो उसका खमंड कम हुआ ना इसका चर्वी कम हुई गरीबों के शरी पर तुम दॉलत बलों ने चर्वी छोड़ी खाए जो करोगी गरीबों का खुल चूस का चर्वी तो तुम लोगों आपने शरी पर चला रखी है लेकिन याद रखना जब तुम लग मरोगे तो तुम्हारी चिता की आग बंका तुम्हारी मनुष चर्वी तुम्हें जलाने से इंकार करेगी जंगली जानवार और कुटे तुम लोगों को लोच लोच कर खाएंगी पेटा है अपने बेड़े की जरीमी जबन को अले यह तेरे सामने तेरे माले कर अपमाल करता जा रहा है और तुम खरेख़े सबसुन रहा है तू है तरी मफवदारी पर नहीं मालक, आप हुकम दिешेंग sommes अब जो जो कहा है वो सजा मैं इसे देने को तयार हो मालक अगरम एक तसका महाँ जगभर होता तो यस कोब से महाँ दिने माँ सुछै तक कि भी दृता वरना कि कोबनेतिimmen मुंख पुझा। कर दिया है है कण भी सास ले लीजी भाजय थोड़ा पानी पी लीजी अब ठक गये हैं। सेफ़ाट हो गया नाटक! तुम्हारे पिता ने एक जुआ खेलकर इनके और मेरे बीच एक रिष्टा काइम किया था या देना उस रिष्टे के हिसाब से मैं इनकी पत्नी लगती हूं तुम्हें इसका खून बहाने का कोई अपनिंग है इतुम्हें हैं आतो wyn ही जानता हो के कौन कमीन आए जिसने अपराद किया है आने जानता हुआ है यह जानता हुँ कि इन्सान भेगना होते हैं आपनी जबान डंकै तुमहरे हर ज båंता क्राल रहा है तुम्हरा है अगर मेरा फर्माना तुम इस दामु की जबानी सुनोगे तो तुम्हारे पहनों तुम्हारे पहले की समीन भट जाएगी और पूरे दोट जाओंगे तंदर कोई अपरी जबान नहीं खुलेगा नहीं रवी मेरी इज़त रखने लिए तुम्हें बहुत कुछ बरदाश कर लिया लक्षमी अगर तुम्हारी पहले मेरी इज़त है बाद में तुम्हारी है और उसके बाद इन गावालों की है जिनकी बेटी है कर दो कुछ Meri अिर्भादी पुछ नहीं बता नहीं रोगा ये मिद्री के अब्रॉट के तन्हें ट्न में हांड़नी कोशिए विभाधने ज़ते पलों क physician प्राव सबस्केश़ इखोस Tôi छो मिली बाडिए मिलेगी अन्य सामने मिले अ neither अधाव एकुछ और उधेर दो इसकी खाल, मारो इसको इसकी रगों से इसका पापी खून निचोड़ दालो, सोच क्या रहे हो, तुम्हें सजा देनी होगी इसको, क्योंकि अभी थोड़ी देर परे तुम्हें एक बेग गुनाग बेटी को उसके बाप क्या तो बिटवाया है, तुम्हें कोविन, तुम सारी जिंदगी इन शैतानों की वफादारी करते रहे, और आज उसी वफादारी के बतले, इन्होंने तुम्हारी बेटी की दामन बेहाँ डाना आए, आज मौका है कोविन, अपने वफादारी की कि खिमत वसूल कर लो इन शैतानों से, आगे बढ़ो, परना कल कोई बाब अपनी बेटी की इज़त नहीं बचा सकेगा, कल कोई भाई अपने वहन की आबरू नहीं बचा सकेगा, आगे बढ़ो कोविन, चलो कोविन, आगे बढ़ो में SAY IT LOCK क्यांक यणि आपल में सेल्ग एढ़ी हर जुलम हुकम की तरह सेूपा रहा यहाँ पसीन बहा वहां मैंने अपना खून बहाए अर आज तेरे इस नापक खून ने मेरे खून की ये इद्जत करूं मेरी बेटी की इद्जत लुटने की कोशिश की похож unter जोड़े आदमी का चोला पहन कर बड़े पन का ढूंग रचाने वाला इंसान अगा छोटी हरकते करें तो जरूरी नहीं कि उनसे बढ़ना लेने के लिए हम भी छोटे बन जाए और इंसाने इतको भूल जाए और यह कहें कि बड़े हैं इनके पास तो बहुत आलोत है जो कभ कशरिअ जोना कभी ख 느낌 हो सकता ना चुरी हो सकता है हमिनकी तरह शराफ़त के गरीबлек नहीं नогए हम बहुत ऑबीड़े हैं ऑसल lavender कोल ओफ़ेों करतें यहें इनके सजा है है भाइयो मेरी तार्फ से इलों को माफ कर दो हम और चाव अपर गार चाओ चल लुक्षमी, गर चल मेरा सबर शोरीर जखम से भरा हुआ है, और तुम मुझे चुर रही है हाँ, क्योंकि तुमने मुझे ना चुने की, अपने माँ के चर्णों की जो सौगन खाई थी आज तुम्हे खुच चू कर, मैं तुम्हे उस सौगन से हजाद करती हूँ इसकी तुम्हे देख। सौच चुच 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 चुच। का मेरे सार के कुच चुच। नहीं, तुम्हे ने की सोगन्गी चल सेर गुल्षन की तुझ को कराओं ना बाबा ना बाबा मैं ना आओं चल चल सेर गुल्षन की तुझ को कराओं